हम लोग पढ़ेंगे द्विघात समीकरण, quadratic equation, ठीक है। ये क्लास टेंथ का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। चैप्टर नंबर फोर, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर फोर है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। इस वीडियो के बाद आपको किसी और वीडियो की जरूरत नहीं पड़ेगी।
Quadratic equation क्या है, चलिए देखते हैं। तो quadratic equation, द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण जो होता है वो होता है, द्वि का मतलब होता है दो, द्वि का मतलब दो, ठीक है, द्वि का मतलब होता है दो, ठीक है, द्वि का मतलब दो, घात का मतलब वही घात या पावर, घात मतलब पावर, ठीक है, पावर किसकी पावर, किसकी पावर होगी, तो पावर होगी वेरिएबल की, ठीक है, तो वेरिएबल की पावर, वेरिएबल की पावर कितनी होगी, दो होगी, वेरिएबल की पावर दो होगी, उसी को हम लोग द्विघात समीकरण कहते हैं। द्विघात उसको मतलब द्विघात बोलते हैं। दो घात मतलब दो के पावर दो रहे तो उसका मतलब द्विघात नहीं बोलेंगे हम लोग, बोलेंगे द्विघात यानी क्वाड्रेटिक तब बोलेंगे जब किसी वेरिएबल जैसे यक्स वाई की पावर जो है दो होगा तो उसको हम लोग बोल रहे होंगे द्विघात या quadratic equation, ठीक है। समीकरण बोलने का मतलब क्या है, तो समीकरण बोलने का मतलब यह है कि बराबर लिखा होगा, बराबर इक्वल का साइन होगा बीच में और उसके बाद कुछ लिखा होगा, ठीक है। तो quadratic equation सीधी सी बात यही है, quadratic equation का मतलब यही है कि वेरिएबल की पावर टू रहेगी, तो वेरिएबल की पावर टू होगी और वेरिएबल की पावर टू और उसमें बराबर लिखा रहेगा उसका मतलब समीकरण, वेरिएबल की पावर टू रहेगा उसका मतलब द्विघात, quadratic equation का मतलब इक्वेशन, इक्वेट, इक्वेशन मतलब ये इक्वेट, इक्वेट लिखा है मतलब इक्वेट किया जाएगा, बराबर किया जाएगा किसी चीज के, उसी को हम लोग बोल रहे होंगे द्विघात समीकरण, ठीक है। चलिए, तो द्विघात समीकरण ये होता है, इसका जो साधारण रूप होता है जिसको हम लोग देखते हैं, जिसको, जिसके द्वारा इसको संबोधित किया जाता है द्विघात समीकरण को, वो ये होता है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ठीक है। अब यहां पर सीधी सी बात है, यहां पर पावर अगर टू है, इसमें फिर ये पहली बात थोड़ी बात कर लेते हैं इस पे, ए बी सी जो है तीनों जो है ये क्या है, ये अचर, अचर राशियां हैं, या जिसको आप कांस्टेंट बोलते हैं, कांस्टेंट है, ठीक है। और यहां पर ये जो इसमें वेरिएबल है, बताइए कौन है वेरिएबल, कौन चर राशि है, वेरिएबल या चर जिसको बोलते हैं वो कौन है इसमें, तो चर है इसमें यक्स, ठीक है। और एक चर वाला ही, एक वेरिएबल वाला ही आपको पढ़ना है, दो दो वेरिएबल आपको नहीं दिखेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे हम लोग बढ़ेंगे इसके साथ साथ, ठीक है। तो आ, हम लोग इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है हम लोगों को, एकदम पूरा ही, पूरा एकदम ध्यान से देखिए एक एक चीज, ठीक है, सब खत्म हो जाएगा आपका, ठीक है। तो अब जो है इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं क्या क्या पढ़ना है हम लोगों को, ठीक है। तो द्विघात जो लिखा है, द्विघात या क्वाड्रेटिक जिसको बोलते हैं, द्विघात, द्विघात या जिसको क्वाड्रेटिक बोलते हैं हम लोग, तो क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक, ठीक है। तो द्विघात, द्विघात का मतलब द्वि का मतलब दो, घात का मतलब दो, दो घात रहेगा तो दो आंसर आएगा, दो घात रहेगा तो कित क्या होगा, दो घात दो आंसर, दो आंसर मतलब यक्स के दो मान, यक्स के दो मान, यक्स के दो वैल्यूज आएंगी, यक्स के दो मान या दो आंसर उसको बोलते हैं, या उसी को बोला जाता है मूल, या उसी को बोलते हैं हम लोग रूट, रूट या मूल, ठीक है। रूट बोलते हैं या यक्स के मान बोलते हैं, यक्स के वैल्यूज बोलते हैं, या रूट बोलते हैं, या उसी को आंसर बोलते हैं। इसके दो मान आएंगे, यक्स के दो मान आएंगे, दो घात का मतलब दो आंसर, और मतलब ये जो यक्स का जो मान हम लोग निकालते हैं, यक्स का मान वही आंसर होता है, वही मूल होता है, उसी को हम लोग मूल कहते हैं, ठीक है। तो इस मूल को निकालने के कई तरीके होते हैं, रूट्स को निकालने के कई तरीके होते हैं, जिन तरीकों को हम लोग डिटेल में देखेंगे अब, ठीक है। तो उन तरीकों में ये है कि पहले आपको क्या करना रहता है, रूट निकालना। देखिए पहली बात आप जान लीजिए कि द्विघात का मतलब दो घात क्वाड्रेटिक, दो आंसर, यक्स के दो मान, यक्स के दो मान, और मूल, मूल मतलब जिसको मूल बोलते हैं हम लोग, दो मूल आते हैं इसके, ठीक है। तो फिर से एक बार लिख लेते हैं यहाँ पर, A x square plus B x plus C equal to zero, A B C, A B C बीच में प्लस प्लस लगा रहेगा, ए के साथ एक्स स्क्वायर, बी के साथ यक्स, सी के साथ कुछ नहीं, इसमें एक्स स्क्वायर बोलना है, इसमें यक्स बोलना है, इसमें गायब कर देना है। तो A x square plus B x plus C बराबर जीरो, तो यही है इसमें, ठीक है। तो A x square plus B x plus C बराबर जीरो। तो इसमें जो ये एक्स के वैल्यूज है, जो रूट्स हैं, जो मूल है, उनको कैसे निकाला जाएगा, तो उनको निकालने के तरीके अब हम लोग पढ़ेंगे। तो उन तरीकों में पहला तरीका है गुणनखंड, ठीक है। तो उन तरीकों में पहला तरीका है गुणनखंड। उसके बाद तरीका कौन होगा, तो पहला तो गुणनखंड, Factorisation, Factorisation method, ठीक है, फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन, ठीक है। तो गुणनखंड या फैक्टराइजेशन, ठीक है, फैक्टराइजेशन हो गया गुणनखंड जिसको बोलते हैं हम लोग। दूसरा है पूर्ण वर्ग बनाकर, ठीक है। तो पूर्ण वर्ग बनाकर, ठीक है ना, इसके पूर्ण वर्ग या कंप्लीट स्क्वायर या परफेक्ट स्क्वायर जिसको कहते हैं हम लोग, तो परफेक्ट स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर बना के लगाना रहता है, ठीक है। एक होता है द्विघात सूत्र, द्विघात सूत्र या जिसको बोलते हैं हम quadratic, quadratic formula, quadratic formula बोलते हैं जिसको। तीसरा जो है, तीसरा, तीसरा जो है द्विघात सूत्र ये हो गया। उसके बाद हम लोग क्या होगा, उसके बाद सवाल होंगे, ठीक है, द्विघात सूत्र पढ़ने के बाद हम लोग कुछ पढ़ रहे होंगे जिसको विविक्त कर बोलेंगे हम लोग, विविक्त कर, विविक्त कर, जिसको विविक्त कर या डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, डी से दिखा रहे होंगे, डी से हम लोग, डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट। दूसरा, उसके बाद यहाँ पे विविक्त कर हो जाएंगे, तो फिर उसके बाद नेचर पढ़ रहे होंगे हम लोग, nature of roots, nature of roots, ठीक है, मूलों की प्रकृति, ठीक है, प्रकृति पढ़ रहे होंगे, सीधी सी बात है, प्रकृति बोल दे रहे हैं तो प्रकृति पढ़ रहे होंगे कि मूल कैसे होंगे, वास्तविक, ये सब काल्पनिक, रियल, नॉन रियल, इमेजिनरी, यही सब हम लोग पढ़ रहे होंगे उस समय। फिर उसके बाद लास्ट में जो टॉपिक आएगा वो आएगा वर्ड प्रॉब्लम, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम टाइप का क्वेश्चन जो रहेगा, जो मतलब शब्दों के खेल वाले, शब्द समस्या, जो शब्द का रहता है कि जैसे आ, ट्रेन है, धारा की चाल है, ठीक है, समझ रहे हैं, तो ऐसी चीजें जब रहेंगी तो वर्ड प्रॉब्लम उसको बोलेंगे। ये सब चीजें हम लोग कवर कर रहे होंगे पूरे वीडियो में। वर्ड प्रॉब्लम, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम मतलब शब्द वाले क्वेश्चन, ठीक है, तो ये हम लोग करते हुए हर एक चीज को टच किया जाएगा, पूरे के पूरे चीजों को समझा दिया जाएगा ढंग से, ठीक है। तो अब इसके आगे हम लोग बढ़ेंगे, तब तक आप इसको देख लीजिए, ठीक है। द्विघात समीकरण का मतलब यह है कि द्विघात का मतलब दो, दो घात का मतलब पावर होगा, दो पावर होगा, किसका पावर होगा, चर राशि की या वेरिएबल की पावर, जैसे यक्स हो गया, वाई हो गया, ठीक है, तो इसको द्विघात बोलते हैं। समीकरण क्यों बोलते हैं, क्योंकि जीरो लिखा रहता है बराबर करके, बराबर करके उधर कुछ लिखा रहेगा, जीरो जरूरी नहीं कि जीरो ही लिखा रहे, और दो घात रहेगा तभी उसको द्विघात समीकरण बोलेंगे। तीन घात अगर किसी की आ गई, अधिकतम पावर, अधिकतम पावर जो है, मैक्सिमम पावर जो है वो टू ही होनी चाहिए, इससे ज्यादा हो गया तो उसको तीन घाती हो जाएगा, वो तीन हो जाएगा पावर तो तीन घाती समीकरण हो जाएगा, ठीक है, तो उसको हम लोग नहीं बोलेंगे, ठीक है, वो नहीं हम लोगों को पढ़ना है यहाँ पर। यहाँ पर सीधे यही है कि a x square plus b x plus c बराबर जीरो, अधिकतम पावर दो वाला ही रहेगा उसमें हम लोगों को। और इसको याद करना है तो कैसे याद करेंगे, ए बी सी याद कर लेना है, और यक्स स्क्वायर और यक्स, ठीक है, तो a x square plus b x plus c, A के साथ यक्स स्क्वायर, बी के साथ यक्स प्लस सी बोल देंगे, धीरे धीरे बोलेंगे तो आपको आ जाएगा। A x square plus b x plus c बराबर zero, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ठीक है। तो चलिए इसको नोट करिए। हम लोग धीरे धीरे एक एक चीजें सीखते चलेंगे, ठीक है। जैसे हम लोगों को गुणनखंड विधि पहले सीखना है, तो गुणनखंड विधि सबसे इंपॉर्टेंट है यही, ठीक है। गुणनखंड विधि, ये जो विधि है इसको इतना जल्दी नहीं सीखा जा सकता है, इसको सीखने में बहुत समय लगता है, ठीक है ना। तो Factorisation method, Factorisation method इसको सीखने में बहुत समय लगता है। इसको ये चीजें शुरू हो जाती हैं सात से ही, सात, सेवेंथ, एट, नाइन, टेंथ सब चलता है, ठीक है। तो इसको इतना जल्दी समझाना मतलब अगर आप ध्यान नहीं देंगे जरा भी तो आप समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो आपको हम समझाने की पूरी कोशिश करेंगे, समझ जाएंगे, हम समझा देंगे तो समझ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, तो गुणनखंड विधि, तो गुणनखंड विधि, अ, क्या होती है, तो आप पहले धीरे समझिए। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे x माइनस वन लिख दिए, x माइनस टू लिख दिए इक्वल टू जीरो। हम पहले ही क्या किए, पहले ही हम क्या किए कि, अ, यहाँ पर हम पहले ही से गुणनखंड हो गया है, उसका फैक्टराइजेशन पहले से ही हो गया। फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है कि बीच में मल्टीप्लाई लगा देना, कोई भी चीज है उसको तोड़ के बीच में मल्टीप्लाई लगा के लिख देना। जैसे मान लीजिए सिक्स है यहाँ पे, तो सिक्स को आपको लिखना है तो टू इंटू थ्री लिख दीजिए, तो फैक्टर कर दिए आप, यही बीच में, बीच में मल्टीप्लाई लगा के उसको तोड़ दिए दो, दो भागों में। तो यही काम करके हम लोग इसको सॉल्व कर रहे होंगे। तो इसकी विधियां हैं, ठीक है ना, विधि आप सीख जाएंगे। तो x minus one, x minus two अब इक्वल टू जीरो। मूल कैसे निकालेंगे, रूट्स कैसे निकालेंगे, तो आप रूट समझिए। रूट्स का मतलब यही है कि ये जो आपका quadratic equation है वो कब जीरो हो रहा है। तो आप देखिए ये दो चीजें गुणा करने पे जीरो हो रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये जीरो हो सकता है या तो ये जीरो हो सकता है, कोई ना कोई एक जीरो होगा तभी इसका मल्टीप्लीकेशन जो है गुणा करने पे जीरो आ रहा है। तो यहां पर x minus two equal to अगर जीरो है तो यानी कि x बराबर टू, ठीक है। If, uh, x minus two equal to zero, uh, then x equal to two, मतलब x equal to to अगर यहाँ पर रखिए, रखिए यहाँ पे टू माइनस टू, तो टू में से टू माइनस कर देंगे तो जीरो हो जाएगा, तो जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो, ठीक है। इसी तरह यदि, अ, आप x minus one equal to zero रखेंगे तो x equal to minus one को उधर ले जाइए तो यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा। तो आपको यही कंसेप्ट लगा लगा के मूल निकालना है, लेकिन आपको इस रूप तक आने के लिए, इस गुणनखंड तक पहुंचने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी जम के। तो हम आपको स्टेप स्टेप बाय स्टेप लेके चलते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि आपको कोई छोटा क्वेश्चन दे दिया गया, x square, uh, minus, uh, x square plus two x लिख दिया गया इक्वल टू जीरो, ये भी तो द्विघात समीकरण ही है। तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो आप ऐसे सॉल्व करेंगे कि देखिए इसमें एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है, एक्स स्क्वायर का मतलब ये होता है कि एक्स के पावर टू, मतलब टू बार, मतलब एक्स इंटू एक्स है ये, ठीक है। ये बार बार नहीं चीजें बताएंगे आप ध्यान से। इसके बीच में जो होता है मल्टीप्लाई होता है इंटू एक्स, ठीक है। तो एक्स जो है इसमें, इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, उसी को हम लोग कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। कॉमन ले लिए तो जो बच गया उसको ब्रैकेट में लिख देते हैं, तो एक्स प्लस टू हो गया, फैक्टराइजेशन हो गया। ये बीच में यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन लगा दिए, दो दो भागों में इसको तोड़ दिए हम लोग, हो गया फैक्टराइजेशन हो गया। अब क्या करेंगे आप जो है इसमें या तो, या तो यहाँ पर x बराबर जीरो होगा, x इक्वल टू जीरो होगा, या तो x प्लस टू होगा। तो आप सीधे यहाँ पे कर देंगे कि x बराबर जीरो तो हो गया, x बराबर अगर जीरो होगा तो ये तो जीरो हो गया, जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, ठीक है।
इफ मतलब यदि x plus two equal to zero हो रहा होगा तो उस समय x equal to minus two, इसके दो मूल आ जाएंगे, एक तो ये माइनस टू हो जाएगा और एक हो जाएगा जीरो, दो, अ, हो जाएंगे उसके मूल। ठीक, आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ। इस टाइप के क्वेश्चन आप जो है लगा सकते हैं उसमें, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक और क्वेश्चन उठा लेते हैं हम, तो यक्स स्क्वायर और minus three x equal to zero. आप कहेंगे कि सर ठीक है, आप पिछले वाले में x into x, x square मतलब दो लिखा है पावर, मतलब यक्स इंटू यक्स है ये, इसमें भी यक्स, एक काम करिए सर आप यक्स कॉमन लीजिए और यक्स इस ब्रैकेट में लिखिए माइनस, ये जो यक्स ले ही लिए है कॉमन यहाँ पे, जो बच गया उसको छाप देना यहाँ पे इक्वल टू जीरो, ठीक। तो एक जो यक्स है उसके बराबर जीरो लिखेंगे, फिर यक्स माइनस थ्री लिखा है उसके बराबर जीरो लिखेंगे, तो यक्स इक्वल टू थ्री, तो इसमें दो वैल्यूज आ जाएंगी, x equal to zero, x equal to three. यही इसको रूट बोलते हैं, इसी को मूल बोलते हैं, ठीक है। यही आंसर है आपका, ठीक है, यही एक्स का वैल्यू है, ठीक है। तो अब जो है आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो, अ, जैसे मान लीजिए कि हम एक और क्वेश्चन लेते हैं, four x square minus sixteen equal to zero. आप कहेंगे कि सर हम बताएंगे आपको इस बार, तो आप क्या करेंगे कि सर जी ये सोलह जो लिखा है इसको हम चर्च हो के सोलह यानी कि फोर फोर जो सिक्सटीन बोल सकते हैं, ठीक है, बोल भी सकते हैं सर, हम लिख के भी दिखा देंगे कि आप ऐसे लिखिए फोर इंटू फोर, तो इधर, इधर भी फोर इसमें भी फोर, दोनों में फोर है तो फोर कॉमन ले लीजिए, ब्रैकेट में आ जाएगा x square minus four equal to zero. ये तो जी फोर, फोर है, ये तो, अ, नंबर, इसको इधर ले जाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा जीरो में जाके, तो जीरो में जाके डिवाइड होगा ये, तो x square minus four equal to zero हो जाएगा। आप क्या करेंगे यहाँ पर कि आप ये एक काम करिए, एक्स स्क्वायर ये जो फोर है ये टू का स्क्वायर है, तो a square minus b square का फॉर्मूला लगा लीजिए। तो a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है, तो यक्स माइनस टू और यक्स प्लस टू यही होता है। एक ब्रैकेट में हम लोग क्या करते हैं, आ, आपको बस इतना दिखना चाहिए, यक्स का स्क्वायर, अब यहाँ पे जो बगल में लिखा उसका स्क्वायर, बीच में बस माइनस रहना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, यक्स माइनस टू लिख दीजिए एक बार, या प्लस भी लिख सकते हैं, ये वाला पहले भी लिख सकते थे, फिर उसके बाद में एक बार यक्स माइनस टू लिख दीजिए, एक बार एक प्लस, मतलब उसमें बीच में प्लस लगा दीजिए एक बार, बस बस हो गया। तो ये हो गया। अब जब आप लोग जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि आप क्या करने वाले हैं सर, यहाँ पर x minus two equal to zero लिखिए एक बार, तो यक्स इक्वल टू आ जाएगा टू, और फिर उसके बाद आप कहेंगे कि x plus two equal to zero लिख लीजिए, तो यक्स इक्वल टू आ जाएगा माइनस टू। तो यहाँ पर ये दो आंसर फिर आ जाएंगे, ठीक है। जरूरी नहीं है कि इतने अच्छे अच्छे ये आंसर है। जैसे एक एग्जांपल और ले लेते हैं, यक्स स्क्वायर और प्लस टू लिख दिए, माइनस टू लिख दिए, ठीक है, माइनस टू लिख दिए, माइनस टू इक्वल टू जीरो। अब निकालिए, ठीक, प्लस टू वाला करेंगे इलेवेंथ में, अभी नहीं। तो x square equal to minus two इधर ले जाएंगे तो प्लस टू। अब जो है हमको निकालना है ये किसका स्क्वायर है, तो अब जब रूट लेते हैं हम लोग तो यहाँ पर प्लस माइनस लगा देंगे, तो यक्स, यक्स इक्वल टू हो जाएगा प्लस माइनस रूट में टू, ठीक है। तो इसके दो मान आ जाएंगे, एक प्लस रूट टू, एक माइनस रूट टू, ठीक है। तो दो रूट्स आने ही आने हैं किसी तरह से, ठीक। हम लोग रुकेंगे नहीं, हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे क्योंकि हम लोगों को बहुत लंबा ही सफर करना है, ठीक है, जितनी लंबी हो जाए वीडियो, एक वीडियो में खत्म कर दिया जाएगा सब कुछ, ठीक है, एकदम फाड़ के फेंक देंगे हम लोग क्वेश्चन। चलिए, तो अगला जो क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, इसको थोड़ा सा बढ़ाएंगे हम लोग। बढ़ाने का मतलब क्या है कि अब जो है ये जो रूप है इसका, रूप जो होता है a x square plus b x plus c equal to zero, इसके इस तरह का रहेगा वो। अभी तो ये दो दो लिख रहे थे बस छोटे छोटे, ठीक है, उसको बढ़ाना है, बढ़ाना है तो क्या करना है, जैसे मान लीजिए कि वो लिखा हुआ है तो वैसे लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर a बराबर जीरो लिखेंगे अभी हम, a इक्वल टू जीरो, जैसे ये है ना, इसमें a इक्वल टू जीरो यानी कि यहाँ से a नहीं रहेगा, बाकी सब चीजें रहेंगी, a आगे नहीं रहेगा। a आगे नहीं रहने का मतलब क्या है, a इक्वल टू हम लोग वन कर देंगे इसमें अभी, a इक्वल टू वन है, उसी सवाल को अभी लगाएंगे आप, और कोई सवाल नहीं लगाना है, a इक्वल टू जीरो पे ही सवाल लगाएंगे अभी। तो a इक्वल टू, सॉरी जीरो का है वन, तो a इक्वल, बस उसको पकड़िए, तो x square plus b x plus c equal to zero, इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा, एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। आ, देखा जाए ये पूरा आ रहा है ना कैमरे में, चलिए ठीक। तो अब x square plus b x plus c, ठीक है, तो हम लोग ये देखेंगे, ठीक है, तो इसके बारे में हम लोगों को देखना है, ठीक है। तो x square plus b x plus c equal to zero, इसको इस तरह का क्वेश्चन हम उठाएंगे, लगाया जाएगा, गुणनखंड विधि इस करनी है, तो जैसे उठा लिया था हम लोग, जैसे यहाँ पे लिख लेते हैं x square plus six x plus यहाँ पर uh, कुछ भी लिख लीजिए, सिक्स एक्स मान लीजिए नाइन लिख लीजिए, नाइन इक्वल टू जीरो। इसका करना है फैक्टराइजेशन आपको। तो इसका फैक्टराइजेशन करने के लिए क्या करना रहता है कि जो बीच वाला है ना, ये बी एक्स में इसका बी, इसी को हम लोग तोड़ देते हैं दो भागों में, ऐसे दो भागों में तोड़ते हैं, दो मतलब दो चीजों में तोड़ देते हैं। तोड़ने का मतलब यही है कि वही चीज लिखते हैं हम लोग, लेकिन उसको ऐसे तोड़ देते हैं कि इसका मल्टीप्लीकेशन करने पे ये आ जाए सी, ठीक है, ऐसा रूल है, ठीक है, ऐसा रूल है, आप समझ लीजिए। यहां पर इसको ऐसे तोड़ते हैं कि इसका मल्टीप्लीकेशन करने पे ये वाला आ जाए और जो भी है उसको जोड़ने घटाने जो भी है उसके बाद यही आ जाए, ठीक है। तो इसमें कंडीशन बहुत कुछ होती है, अब सभी कंडीशन आपको बता देंगे, आप समझ जाएंगे एकदम बिल्कुल भी, ठीक है। तो अब जब इसको तोड़ेंगे आप, तो मान लीजिए ये बी वन आ गया और ये बी टू आ गया, बी वन आ गया और बी टू आ गया। आपको ऐसे इसको तोड़ना है, या तो प्लस में होगा या तो माइनस, ये प्लस माइनस हो सकता है, ये भी प्लस माइनस हो सकता है, जो भी होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना रहेगा कि बी वन प्लस माइनस, ये प्लस माइनस जो भी है बी टू, ये करने पे आपको आना चाहिए बी, और इनका मल्टीप्लीकेशन यानी कि B one into B two करने पे आपका आना चाहिए सी। मतलब इनका मल्टीप्लीकेशन करने पे ये सी आना ही चाहिए, एकदम आना चाहिए, यही आना चाहिए, तभी आपका सही है।
ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ये है तो दो भागों में इसको तोड़ना है, वो भी बताएंगे हम कितना, आ, क्या क्या तोड़ना है, उसमें कैसे तोड़ना है, एकदम प्लस में कौन लिखेंगे, माइनस में कौन लिखेंगे, कैसे तुरंत करेंगे, सब सब सीख लेंगे। तो यहाँ पर, अ, सिक्स लिखा हुआ, सिक्स को तोड़ना है। अब कहेंगे सर बहुत छोटी बात है, तीन तरीके नौ कर दीजिए सर जी। तो x square plus three x plus three x, ये तो तुरंत हो गया ना, तीन तीन जोड़ेंगे तो छह, तीन तरीके नौ हो गया। कुछ सवाल आपके वैसे ही लग जाएंगे तुरंत, ठीक है। तो इसको तोड़ दिए, तोड़ने के बाद क्या करना रहता है, मतलब इसको बोलते हैं कि मिडल टर्म जो होता है, मिड वाला टर्म या यक्स वाला टर्म को दो भागों में बांट दीजिए, दो भागों में बांट के लगाते हैं सवाल हम लोग, ठीक है। तो अब जब ऐसा हो जाता है तो दो को पकड़ लीजिए इधर, इधर दो को पकड़ लीजिए, उधर अलग इधर अलग, इन दोनों में आप कहेंगे कि सर ऐसा ही है, ऐसा ही है सर, ऐसा जो सब बताए हैं आप अभी वैसा ही है यहाँ पे। तो यहाँ पर आप कहेंगे कि यक्स दोनों में यक्स है, यक्स कॉमन लेंगे, ब्रैकेट में यक्स प्लस थ्री। अब जो है वहां पर भी आप कहेंगे कि हम आता है हमको, लेकिन हम आपको बताते हैं कि पहला स्टेप ढंग से करिए, दूसरा स्टेप हम जैसे बताते हैं वैसे करिए, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या करेंगे, आप जो है x प्लस थ्री लिख दीजिए यहाँ पर, दूसरे ब्रैकेट में x प्लस थ्री ही लिख दीजिए, वही लिख दीजिए। यक्स के आगे थ्री है, देखिए हम यक्स लिखा था, यक्स थ्री एक्स लिखा था, प्लस थ्री एक्स हम लिखे ही नहीं, तो आपको कुछ नहीं करना, बाहर जो है ब्रैकेट के बस थ्री लिख देना है, थ्री अब मल्टीप्लाई कर लीजिए अंदर, थ्री एक्स थ्री थ्री या वही वही हो गया ना। अब जो है आपका देखिए ये मल्टीप्लीकेशन में, अब यहां से कॉमन ले लेंगे हम लोग, तो इसमें ये एक नंबर है, एक नंबर ये है। मल्टीप्लीकेशन में कितनी भी चीजें लिखी हो वो एक टर्म ही होता है, बीच में अगर प्लस लग जाते हैं तो टर्म बदल जाता है, बीच में multiply A into B into into C into लिखते रहिए, वो एक ही टर्म गिना जाता है, ठीक है। बीच में अगर प्लस माइनस लग गया तो वो टर्म बदलता है तब। तो इसका मतलब ये है कि यहां पर इन दोनों में एक ही टर्म है और इन दोनों में यक्स है, यक्स प्लस थ्री है इंटू में, इसमें थ्री इंटू यक्स प्लस यही हो जाता है ना, यक्स प्लस थ्री कॉमन हो गया इसमें, यक्स प्लस थ्री जो है एक ब्रैकेट में लिख लेंगे और दूसरे ब्रैकेट में भी यक्स प्लस, इसमें से यक्स बचा, अरे यक्स प्लस थ्री लिख लिए, यक्स बचा और प्लस यहां से कितना बचा थ्री इक्वल टू जीरो। अब जो है यहां पर आप देखेंगे तो देखेंगे दोनों सेम है, इसका मतलब यह है कि एक्स प्लस थ्री का जो है होल स्क्वायर था, ये एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर था। तो एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर जब रहता है तो मूल तो दो ही आएंगे, लेकिन बराबर आते हैं, दोनों बराबर आएंगे, वो भी कौन आएंगे, x plus three equal to जब जीरो लिखेंगे तो x equal to plus three उधर जाएगा तो माइनस थ्री। थोड़ा सा रुक जाइए, आपको हम एकदम सिखा देंगे कि कॉप रहेगा क्या तो क्या मानेंगे हम लोग, एकदम सिखा देंगे, बस डटे रहिए। तो x plus three equal to zero तो x equal to minus three हो गया। चलिए दोनों मूल यही होंगे। आपको एक क्वेश्चन हम देते हैं, क्वेश्चन, ठीक है, आप उसको करके हम यहाँ पे कमेंट में बता दीजिएगा। यक्स स्क्वायर प्लस फाइव यक्स, बहुत ही आसान, आसान क्वेश्चन नहीं है, वो ज्यादा कठिन देना नहीं है हमको, ठीक है। तो अभी भी यहाँ पर हम प्लस सिक्स लिखते हैं, या यहाँ पर हम फोर जो भी लिख सकते थे लिख सकते थे। ये क्वेश्चन हो गया, एक क्वेश्चन और ले लीजिए हमसे, question number one, question number two, question number डाल बताइएगा कि question number one, question number two यही है, ठीक है।
अब यहाँ पर x square plus five x ही है, यहाँ पर हम फोर लिख दे रहे हैं, ये करके आप बताइएगा, ठीक है। आ, इसको नोट कर लीजिए ढंग से, ढंग से नोट करेंगे, एकदम नोट्स में मेंशन करिए सब। चलिए तो हम इसको मिटा देते हैं, नोट करिए।
तो हम लोग अब ये सवाल लगाएंगे, ठीक है। इसमें यही कॉन्सेप्ट यूज करना है हम लोगों को, ठीक है। तो आपको हम सिखा देंगे कि कैसे कैसे अप्लाई होगा, प्लस माइनस चेंज होता है तो आप घबरा जाते हैं, तो वो कैसे बदलेंगे हम लोग, उसको सही कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर करने का तरीका ये होता है कि आप वही बीच में इस वाले टर्म को तोड़ना रहता है दो भागों में, बी वन और बी टू में, मतलब दो भागों में तोड़ना रहता है। जोड़ने पे यही आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे ये आ जाना चाहिए सी, ठीक है। तो अब जो तरीके हैं उन तरीकों को हम आपको जो ट्रिक है, हमारा ट्रिक है, जो हमारा तरीका है बताने का, उसके बाद आप जो है कोई भी सवाल आराम से लगा पाएंगे, ठीक है। कोई भी गुणनखंड का सवाल हो तो आप ये समझ पाएंगे कि आपको किस तरह उसको प्रोसीड करना है, ठीक है। तो हम लोग इस पे बात करेंगे, ठीक है। हम यहाँ पर कोई कंसेप्ट यहाँ पे पूरा ढंग से लिख दिया जा रहा है, ठीक है। तो ढंग से कॉन्सेप्ट जो है हम इधर लिख दे रहे हैं, ठीक है, ताकि हमारे पास जगह भी रहे बढ़िया अच्छा खासा, और हम समझा भी पाए आपको, ठीक है, क्वेश्चन को, ठीक है, बार बार रूल दिखा भी पाए आप लोगों को, ठीक है। तो रूल जो है कुछ है नहीं, आप एकदम भूल भी नहीं पाएंगे उसको। तो बस तरीके यही है कि ये जो चीज है यहाँ पर बी वाली चीजें, जो बी वाली चीजें दी हुई हैं, उनको दो भागों में तोड़ना रहता है, दो भागों में तोड़ना रहता है। तो या तो ये प्लस में होगा, ठीक है, ये प्लस में होगा, ठीक है। अच्छा मान लीजिए ये प्लस में दिया हुआ है तो इधर वाला जो दिया होगा, इधर जो सी होगा वो भी हो सकता है प्लस में दिया हो। तो अगर ऐसा केस है कि ये जो बी दिया हुआ है वो भी प्लस में है, प्लस कैसे चेक, चेक कैसे कर रहे हैं, बी का मतलब ये जो यक्स के आगे है वही बी बोल रहे हैं, उसी को हम लोग सी किसको बोल रहे हैं, जो इसके बाद वाला है उसको सी बोल रहे हैं। तो यहां पर ये जो इसके आगे माइनस पांच लिखा है, इसके आगे माइनस पांच, इसके आगे प्लस पांच लिखा है, तो वो जो बी है वो किसमें दिया है, तो वो उसको देखिए आप, उसके आगे जो लिखा है माइनस लिखा है, यहां पर माइनस में है, ये प्लस में है, तो बस यही आपको देखना है। तो अगर वो प्लस में है और ये जैसे मान लीजिए कि ये उधर वाला जो है ये सी जो है वो प्लस में है, जैसे यहां पर ये प्लस में है, इन दोनों जगहों पे माइनस में, अगर इधर वाला प्लस में है और ये जो बी दिया है प्लस में है, तो दूसरा वाला भी हमको किसमें लेना पड़ेगा, वो प्लस में ही लेना पड़ेगा। क्यों, क्यों प्लस में लेना पड़ेगा? तो हम लोगों को प्लस में इसलिए लेना पड़ेगा क्योंकि गुणा करने पे प्लस ही में आना चाहिए। गुणा करेंगे तभी तो प्लस में तभी तो आएगा जब दोनों प्लस में रहेगा। मतलब एक तो प्लस में है तो दूसरा प्लस में लेना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये है। अगर ये मान लीजिए कि ये निगेटिव रहा, ये निगेटिव है लेकिन ये अभी भी पॉजिटिव ही है, जैसे इस केस में है, इस केस में यहां पे माइनस है, इस केस में यहां पे माइनस है, ठीक है, और उधर वाला प्लस में, तो ये एक माइनस में तो दूसरा वाला भी आपको माइनस में ही लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि आपको प्लस में आंसर चाहिए, आपको गुणा करने पर प्लस में आंसर आना चाहिए, तो इसलिए एक माइनस में तो दूसरा भी माइनस में रहेगा, तभी गुणा करने में प्लस में आंसर आएगा, ठीक है। तो ये आप समझ लीजिए एकदम, मतलब एकदम ये बहुत बहुत शानदार है, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसा जब आपको आ, केस आएगा इसको, ठीक है, हैशटैग वन से ट्रेंड कर दीजिए, ठीक है, ये ArmanSir का ट्रिक है, ठीक है ना, तो इसको आप ध्यान से समझेंगे। हमारा ये हमारा बनाया हुआ खुद का, तो ये प्लस और ये प्लस दोनों प्लस में है तो वो प्लस में है, ये माइनस में तो ये भी माइनस में रहेगा क्योंकि वो प्लस में है, ठीक है। ऐसे केसों में आपको क्या करना रहता है, ये जो नंबर आपको दिया रहेगा बी वाला, उसको छोटा करना पड़ता है। जैसे मान लीजिए पांच दिया तो जो दोनों नंबर होंगे पांच दोनों छोटो छोटे कर देने हैं आपको, तो ये नंबर जो होगा छोटा होगा, ये इससे छोटा होगा बी से, उस बी से छोटा होगा, अभी देखेंगे हम लोग, ठीक है ना। इसमें भी दोनों में, दोनों में सेम कंडीशन, दोनों में छोटा कर दीजिए उसको। जैसे पांच एक्स लिखा है ना तो उसको तोड़ेंगे जब तो छोटे छोटे नंबर में टूटेंगे वो, ठीक है, ठीक है। दूसरा हैशटैग टू, हैशटैग टू में क्या दिखाएं हम आपको, क्या सिखाएं, तो हैशटैग टू में ये है कि ये अगर जैसे मान लीजिए कि यहां पर जो क्वेश्चन चेंज हो रहे हैं हम यहां पर, तो अगर जो है ये प्लस में है, ये जो दिया हुआ है बी वो प्लस में है, हम बार बार जब क्वेश्चन देंगे ना तो बार बार दिखाएंगे आपको, ये देखिए ये देखिए, तो आप देखेंगे उस समय, तो ये प्लस में है, दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला किस में लेंगे वो तो बाद में देखेंगे, पहले ये मान लीजिए प्लस में दिया हुआ है तो ये प्लस में है, ठीक है, तो ये नहीं प्लस वाला तो नहीं हो पाएगा, ये तो प्लस वाला हो गया खेल खत्म, माइनस लिख देते हैं, माइनस, ये प्लस में है लेकिन वो माइनस में दिया, तो ये जो प्लस में दूसरा वाला हमको किस में लेना पड़ेगा, माइनस में ही लेना पड़ेगा हार मान के। क्यों? क्योंकि गुणा करने पे माइनस आना चाहिए, तो एक प्लस दूसरा माइनस में रहेगा तभी माइनस आएगा, ये हम लोग जानते हैं, ये तो बहुत बेसिक प्रिंसिपल है, ठीक है। तो लेकिन अगर ये माइनस में रहा तो ये दूसरा वाला भी, दूसरा वाला किस में चाहिए, देखिए हमको ये दोनों माइनस, मतलब ये जो सी है वो माइनस में दिया हुआ, ऊपर जो सी था वो प्लस में था, और ये कंडीशन बता दिए हम, यहां पर सी जो है माइनस में है, यहां पर या तो ये बी वाला प्लस में है या तो माइनस में, तो माइनस में होगा तो दूसरा वाला प्लस में ही लेना पड़ेगा। क्यों ऐसा करना पड़ेगा? ऐसा इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि माइनस और प्लस का गुणा करने में, क्योंकि हमको माइनस में आंसर चाहिए, ठीक है। अब जब ऐसा कंडीशन होता है तो इसमें क्या करते थे हम लोग, दोनों को छोटा कर देते थे। इसमें जो है जिस साइन का नंबर दिया होगा, जैसे मान लीजिए कि प्लस पांच का दिया हुआ है तो इससे नंबर आप बढ़ा देंगे उसको, मतलब ये जो नंबर है ये वाला नंबर बड़ा होगा, इससे फर्क नहीं पड़ता वो कितना है, उसको दोनों पे एडजस्ट करना, गुणा करने पे वो आ जाना चाहिए, ठीक है, गुणा करने पे वो आ जाना चाहिए। ये दोनों जो नंबर है इधर वाले इसको बढ़ा देंगे, इसको एकदम माथे पे चिपका लीजिए अपने, यही है सब, ठीक है, आप सिखा पाएंगे, सीख पाएंगे और दिमाग में रख भी पाएंगे हमेशा के लिए। अब यहां पर इसको हम लोग अप्लाई करेंगे। अप्लाई बहुत ही सुंदर तरीके से किया जाएगा, ठीक है। तो जैसे अब, अब एकदम हम आपको एक एक चीज दिखाएंगे। देखिए ये किसमें दिया हुआ है, माइनस में। दो भागों में तोड़ना रहता है हम लोगों को, ठीक है, बहुत तेजी से तोड़ दिया जाएगा हम लोग। माइनस पांच है, उसको तोड़ना है। कंडीशन खोज लीजिए, कंडीशन देखिए ये माइनस में है, ठीक है, ये माइनस में है, वो किस में है, ये किस में है, ये सी किस में है, प्लस में है। ये माइनस में तो दूसरा किस में लें, ये गुणा करने पे प्लस आए, तो आप कहेंगे कि सर इसको भी आप माइनस में ही लीजिए। तो आप कंडीशन खोज लीजिए कौन वाला है, दोनों सेम साइन के हैं अगर, तो उसको छोटा कर दीजिए। छोटा मतलब ये पांच है ना, तो पांच है तो इसको छोटा करिए, छोटा पांच है तो चार तीन दो एक, यही सब आएंगे। तो जब यही सब आएंगे, इधर देखिए, इधर चार लिख दिए ना आप, तो इधर इसको बस लिखिए आप, इधर वाला एक दो तीन चार, बस इसको जोड़िए, चार एक तीन दो, माइनस में है तो माइनस में लिख लीजिए। चलिए दोनों, ये दोनों भी माइनस में है, माइनस में है, चार एक तीन दो, दो तीन चार एक। अब जो है आपको कौन सा लेना है नहीं लेना है आप देख लीजिए। आपको ये नंबर कौन सा दिया है, छह ना, छह ना, यहाँ पे छह लिखा है ना यहाँ पे, तो आप चार एक कम चार है, वो छह है ना। अगर यहाँ पे चार लिखा रहता तो ये अप्लाई कर देते हैं हम लोग, ये वाला ऊपर वाला, तीन दूना छह है, हाँ छह है वो, तो ये वाला अप्लाई कर देंगे बस। तो यहां पर आपको क्या करना है कि ये एक्स स्क्वायर है, ठीक है, पांच माइनस पांच एक्स की जगह पे आपको तीन एक्स और दो एक्स दोनों माइनस में लिखेंगे, दोनों माइनस में, दोनों माइनस में, दोनों माइनस में, तो माइनस तीन एक्स माइनस दो एक्स प्लस छह बराबर जीरो। यहां पर इन दोनों ही चीजों में आप बताए थे इसके पहले वाले, पहले वाले बताए थे, इसमें एक्स कॉमा लेना है, एक्स कॉमा ले लीजिए, ब्रैकेट में क्या आएगा एक्स माइनस थ्री। इसमें से आप बताए थे कि ये स्टेप पहले लिखना, दूसरे में एकदम छाप देना यही as it is, as it is, तो ये छाप देना है। अब उसके बाद अब देखना है कि यक्स के आगे इसमें क्या लिखा था, यक्स के आगे माइनस टू लिखा है, इसमें हम लिखे नहीं, तो माइनस टू यहां पे लिख देते हैं हम लोग, बराबर जीरो। तो अब यक्स माइनस थ्री जो है एक ब्रैकेट में, देखिए देख रहा है दोनों में, दोनों में इसमें यक्स माइनस थ्री एक ब्रैकेट में, एक्स माइनस टू एक ब्रैकेट में इक्वल टू जीरो। अब यहां से यक्स माइनस थ्री जब, यदि इफ जो भी लिखना हो लिख सकते हैं, इंग्लिश हिंदी कुछ नहीं होता है यहाँ पे, x equal to minus three equal to उधर ले जाएंगे तो प्लस थ्री हो जाएगा, x minus two equal to जब जीरो लिखेंगे तो माइनस टू को उधर ले जाएंगे तो यक्स इक्वल टू टू हो जाएगा। ठीक, यहां पर आइए, अब इसमें कहानी में आ, कुछ है नहीं, ये माइनस में बस चीजें दी हुई हैं, तो इसका मतलब ये माइनस में दिया हुआ है तो इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है, इसको मिटा देते हैं। पहली बात आपको बीच वाले भाग को दो भागों में तोड़ना है, इसको दो भागों में तोड़ना है, ठीक है। तो माइनस पांच जो लिखा हुआ है, देखिए जो लोग ये सब चीज़ें जानते हैं वो स्क्रॉल करके आगे भी बढ़ सकते हैं। आपके लिए सब टाइमिंग बता दी गई है कि यहाँ से ये वीडियो है, वहाँ से वो वीडियो है, आप डायरेक्ट वहीं पर पहुँच के वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। जिनको नहीं आता है, हम ये नहीं चाहते हैं कि जिनको नहीं आता है वो नहीं है आए हमेशा, उसको आ जाए, हमारा यही मतलब है, ठीक है। जिनको आ रहा है उनसे हमको क्या मतलब, ज्यादा ज्यादा उनसे मतलब नहीं है हमको। देखिए जो जिनको जो जिस चीज के लिए आए हैं वो तुरंत देखें अपना, ठीक है। जिनको एकदम नहीं आता है वो एकदम ध्यान से बने रहें, एकदम सब समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। चलिए, तो यहां पर जैसे ये माइनस पांच लिखा है, इधर वाला ये माइनस छह है, तो सीधी सी बात है ये जो है माइनस में दिया हुआ है, इधर वाला ये माइनस में है, मतलब बी वाला माइनस में, तो दूसरा वाला आप किस में लेंगे कि ये प्लस माइनस में आंसर आए, तो ये माइनस है, दूसरा वाला प्लस में ही होना चाहिए। दो, दो, दो भागों में तोड़ना ही तोड़ना है, तो एक माइनस दूसरा प्लस में ही होना चाहिए, तभी गुणा करने में माइनस में आंसर आएगा। और ऐसे केस में ये वाला केस लगेगा, ठीक है। पहला वाला नंबर बढ़ाना है, माइनस पांच है तो उसको बढ़ाना है, बढ़ाना है इसको, तो माइनस पांच है तो छह लिख दीजिए, माइनस वाला हटाइए, माइनस तो लिखे ही है, छह हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, नौ हो गया, दस हो गया, तो यहाँ पे छह है, यहाँ पे एक लिख लीजिए, दो तीन चार पाँच, बस छह एक कम छह ही है, चौदह रहता तो ये लगा देते हैं, यहाँ पे चौदह माइनस चौदह रहता तो ये लगा देते, आठ तरीके चौबीस होता तो ये लगा देते, नौ चौक छत्तीस रहता तो ये लगा देते, दस पचास पचास रहता तो ये वाला लगा देते, समझ गए, लगा दीजिए। तो यक्स स्क्वायर यहाँ पे लिख लीजिए और माइनस पांच यक्स लिखा है जो भी है उसको तोड़िए, तो ये माइनस छः यक्स और प्लस वन एक्स। देखिए इसका गुणा कर, इसको हम इसी हिसाब से तोड़े ही हैं कि वो करने पे माइनस पांच आ जाएगा, वन एक्स लिखने की जरूरत नहीं है, यक्स भी चलता है। छह में से एक घटा देंगे तो पांच, मतलब देखिए ये माइनस में ये प्लस में, तो माइनस एक माइनस एक प्लस में तो, तो घटाते हैं, छह में से एक घटा देंगे पांच, बड़ा वाला नंबर इसमें छह है, उसके आगे माइनस है तो माइनस लगा देंगे, मतलब वही है, सही लिखा है हम लोग। ये माइनस छह इक्वल टू जीरो। अब जो है इसमें आप कहेंगे कि सर कॉमन लीजिए, कॉमन लीजिए सर, तो यक्स, यक्स कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में आ जाएगा यक्स माइनस सिक्स, और यहाँ पर पहले से ही वही लिखा हुआ है, ये वही लिखा हुआ है जो यहाँ पे है इक्वल टू जीरो, तो यक्स माइनस सिक्स एक ब्रैकेट में आ जाएगा और यहाँ से यक्स और ये प्लस, इसमें कुछ नहीं बचा तो एक कॉमन रहता ही है किसी चीज का, one is the factor of all any number, मतलब जो भी है, इक्वल टू जीरो, तो x minus six equal to zero यहां पर लिखेंगे, लिखेंगे x minus six equal to zero, तो माइनस सिक्स को उधर ले जाएंगे तो प्लस सिक्स हो जाएगा। यहां से x plus one equal to zero, तो x equal to plus one को उधर ले जाएंगे तो माइनस वन हो जाएगा यहां से, ठीक है। एकदम बढ़िया से आनंद लीजिए वीडियो का, एकदम गदगद हो जाएंगे आप। पूरा वीडियो देखने के बाद आपको लगेगा ही नहीं कि हमको नहीं आता था कभी ये, ठीक है। चलिए, तो ये वाला है तो इसमें हम कुछ ज्यादा टीम टाइम नहीं करेंगे, आप समझदार हैं, ठीक है। पहली बात आपको दो भागों में तोड़ना है, उसी तरह Factorisation method यही है, यही कहता है कि आप ऐसे ही कीजिए, ठीक है। तो यहां पर ये प्लस में लिखा है, ठीक, ये किसमें लिखा है, माइनस में लिखा है, ये भी ठीक, इंटू एक प्लस में है दूसरा किसमें लेना पड़ेगा ताकि आंसर माइनस में है, तो आप कहेंगे कि सर माइनस में ले लीजिए, ऐसा है तो सर ये केस देख लीजिए, तो एक अलग अलग साइन वाला तो पहले वाले को बढ़ा देना रहता है, पांच है तो इसको छह, मतलब वही वाला फिर यही सवाल है यार। तो यक्स स्क्वायर और यहाँ पे प्लस छः यक्स, लेकिन हमें प्लस यहाँ पे प्लस में माइनस में था तो ये माइनस में जो था ये प्लस में लिख लेंगे, अब माइनस एक दूसरा वाला लिख लेंगे, छः में से एक घटा देंगे तो पाँच माइनस छः equal to zero. Same condition है, सेम क्वेश्चन है, तो आपका आंसर वही आने वाला है, लेकिन आपको थोड़ा सा दिखा दिया जाए इसमें यक्स कॉमन ले लेंगे तो यक्स प्लस सिक्स ब्रैकेट में आ जाएगा, और यहाँ पर इसमें कॉमन क्या है, कॉमन क्या है देखिए, तो आप आपको बताया था कि यही लिखना है आपको, तो यही लिख दीजिए यक्स प्लस सिक्स, लेकिन इसके आगे माइनस लिखा तो माइनस बाहर लगा दीजिए, बराबर जीरो इक्वल टू जीरो। यहाँ पर अब थोड़ा सा, थोड़ा सा इधर, थोड़ा सा सॉरी इसके लिए, ठीक है सॉरी, इसको बढ़िया से एकदम चिपका दीजिए कहीं बोर्ड पे जहां पढ़ते हैं चिपका दीजिए एकदम। यहाँ पर, अ, यक्स प्लस सिक्स जो है यहाँ पर एक ब्रैकेट में और यक्स, अब माइनस कहेंगे कि सर आप अभी बताए थे एक लिखना रहता है, यहाँ पे बताए थे, तो यहाँ पे लिख दीजिए इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से आ जाएगा ब्रैकेट से x equal to minus x और यहाँ से आ जाएगा यक्स इक्वल टू वन, दोनों आंसर आ गया। तो आप ये ध्यान से देख लीजिए। अब जो है हम लोग क्योंकि a बराबर जीरो लिख के यहाँ पर सब कहानी, अ, गढ़े हुए थे, लेकिन अब a बराबर जीरो नहीं लिखेंगे, अब उसके जगह पे भी कुछ ना कुछ रहेगा और सवाल लगा रहे होंगे। एक दो क्वेश्चन उस पर भी बताएंगे, उसके बाद फैक्टराइजेशन का कॉन्सेप्ट आपके पास खत्म हो जाता है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है, इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है, इसको मिटा दे रहे हैं, इसको लिख लिया कीजिए आप लोग, ठीक है, इसको ढंग से लिख लिया कीजिए। हम मिटा रहे हैं, ठीक है, पीछे करके आप नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। हम सब मिटा देंगे, ठीक है, सब मिटा देंगे हम। चलिए तो, अ, आगे क्वेश्चन उठाया जाता है एक, जैसे यहाँ पे हम क्वेश्चन लिखते हैं थ्री यक्स स्क्वायर और यहाँ पे लिख देते हैं हम माइनस, चलिए बस माइनस यक्स लिख देते हैं। कहेंगे कि इतना छोटे सवाल से कैसे सर, कैसे लगाया जाएगा, तो आपको एकदम बता दिया जाएगा, सिखा दिया जाएगा आपको एकदम, ठीक है। तो चलिए, तो यहां पर हम ले लेते हैं, यहां पर माइनस का इक्कीस, यहां पे लिख लेते हैं माइनस इक्कीस इक्वल टू जीरो, इसका करना है सवाल, ठीक है। अ, इसको लगाना है आपको, लगा लेंगे, सवाल लग जाएगा आपसे। अगर आप लगा सकते हैं तो इसको पॉज करके लगा सकते हैं वीडियो को, ठीक है, या क्वेश्चन थोड़ा सा हम आपको सही ही करके देते हैं, अ, ताकि आपको दिक्कत ना हो ज़्यादा। तो, हम्म, तीन, चलिए थोड़ा सा क्वेश्चन, अ, चेंज कर देते हैं, चलिए चार लिख देते हैं, यहाँ पे चार लिखते हैं।
चलिए यहाँ पे चौदह लिख देते हैं, ठीक है। तो अब जो है यहाँ पर इसको लगाते हैं हम लोग, ठीक है। सवाल बहुत बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, आप एकदम बस बने रहिए। यहाँ पर आपको हम सिखाए थे कि यहाँ पर नहीं था, तब आप लोग इसको डायरेक्ट डायरेक्ट तोड़ना शुरू कर देते थे। लेकिन अब जो है ऐसे अगर क्वेश्चन दिया हुआ है तो पहले आप क्या करते हैं, जो इधर वाला मटेरियल है ना, ये इसका मल्टीप्लाई आप इसमें कर देते हैं, इस माइनस चौदह में बस करते हैं। मतलब ये अब जब इसको तोड़ेंगे तो इसके हिसाब से तोड़ेंगे आप, इन दोनों के हिसाब से गुणा मल्टीप्लीकेशन करके, ठीक है। तो जैसे चौदह चौके कितना हो गया, फोर्टीन फोर या फिफ्टी सिक्स, चौदह चौके छप्पन, तो ये जो है ये माइनस छप्पन हो गया, ठीक है, माइनस छप्पन हो गया। अब इसके हिसाब से तोड़ना है आपको, पहले तो ये माइनस में है, ठीक है, माइनस में है ये, ये जो माइनस में लिखा हुआ है माइनस एक्स, तो ये माइनस माइनस वन है, तो ये माइनस में लिखा है पहली बार, पहली बार माइनस में लिखा है, इंटू माइनस में ये लिखा है, दूसरा वाला किसमें लेना चाहिए कि आपका आंसर माइनस में है, तो आप कहेंगे कि सर माइनस में है तो एक काम करिए इसको प्लस में लिख लीजिए, तभी तो माइनस प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस में आंसर आएगा। हम बताए थे कि अगर ऐसा सवाल है तो आप इसको बढ़ाते हैं, इसको बढ़ाते हैं, यही तो बताया गया यहाँ पे, इसको बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर जब बढ़ाएंगे तो आप सीधे समझ रहे हैं आठ सात छप्पन हो जाएगा, आठ सात छप्पन। तो यहाँ पर डायरेक्ट हम लगा रहे हैं चार एक्स स्क्वायर और माइनस का आठ यक्स और आठ सात छप्पन, तो आठ में सात घटाएंगे तो माइनस एक हो जाएगा और माइनस चौदह, बस आपको इतना ही करना था। इसमें कॉमन ले लेंगे तो चार कॉमन हो जाएगा, ब्रैकेट में यक्स स्क्वायर माइनस चार से डिवाइड मार दीजिए, फोर टू जा एट। अच्छा, आप कहेंगे कि सर आप थोड़ा सा गड़बड़ कर रहे हैं, थोड़ा सा गड़बड़ कर रहे हैं, आप एक काम करिए, आप ऐसे करिए, चार भी कॉमन है सर, चार भी, तो चार भी कॉमन ले लेंगे, यक्स भी कॉमन ले लेंगे, यक्स भी कॉमन है यहाँ पे, तो यहाँ पर यक्स स्क्वायर था तो यक्स बच गया, माइनस फोर का डिवाइड मार देंगे तो फोर टू जा एट, यक्स कॉमन ही ले लिए। यहाँ पर आप कहेंगे कि सर आप डायरेक्ट अभी तक लिख रहे हैं तो अभी भी लिखिए यक्स माइनस टू यहाँ पे, तो लिख देंगे यहाँ पे यक्स माइनस टू। अब जो है यक्स के आगे यहाँ पे प्लस सेवन है, तो लेकिन हम लिखे नहीं, तो प्लस सेवन यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है, तो प्लस सेवन हो गया, इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है। अब जो है यहाँ पर कितना हो जाएगा, यक्स माइनस टू एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में फोर यक्स प्लस सेवन और इक्वल टू जीरो, ठीक। तो यहां से हम लोग लिख लेंगे कि if x minus two equal to zero तो यक्स इक्वल टू टू और यहां पर four x plus seven equal to zero, तो फोर यक्स ये प्लस सेवन उधर ले जाएंगे तो माइनस सेवन और यक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस सेवन अपान फोर, ठीक है। इसके बाद हम लोग पूर्ण वर्ग बनाना सीखेंगे, make complete square, complete square बनाना सीखेंगे, Perfect Square बनाना सीखेंगे इसके बाद, ठीक है। उस तरह कैसे सवालों को लगाया जाता है उसको ढंग से हम लोग पढ़ देंगे, ठीक है। आप जो है इसको ध्यान से देखिए, ठीक है, इसको नोट वोट कर लीजिए थोड़ा बहुत, ठीक है, जो नोट करना है आपको।
जो पूर्ण वर्ग बनाने की विधि है, जो पूर्ण वर्ग बनाने की विधि है, कंप्लीट स्क्वायर बनाने की जो विधि है, जिससे हम लोग फैक्टराइजेशन करते, फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, जिससे हम लोग आ, मूल ज्ञात करते हैं, रूट्स ज्ञात करते हैं, वो जो है एनसीईआरटी के नए सिलेबस में है नहीं वैसे, ठीक है। जहां तक पढ़ाने की बात है, हम आपको आ, लिंक दे देंगे कमेंट में, कमेंट में कह रहे हैं, कमेंट डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे आपको, वहां से देख लेंगे, डायरेक्ट सर्च कर, सर्च करके देख सकते हैं, पूरा वीडियो है, सेपरेट वीडियो है उसी का। अगर आप इंटरेस्टेड हो उस चीज़ को जानने के लिए तो आप देख सकते हैं, ठीक है। जो पूर्ण वर्ग बनाने की विधि है, कंप्लीट स्क्वायर, Perfect Square बनाने की विधि है, उसी विधि के द्वारा एक सूत्र निकाला जाता है, फार्मूला निकाला जाता है, जिसको, जिसको हम Quadratic formula या द्विघात सूत्र बोलते हैं। उसी फार्मूले से हम लोगों को बस उस उतना ही पढ़ना है हम लोगों को, ठीक है। किताब में और है नहीं, तो आप अगर जानना चाहते हैं तो जाकर वहां से देख सकते हैं। और उसकी फार्मूले से प्रूफ, मतलब उसी तरीके से प्रूफ किया जाता है ये फार्मूला, जिसको Quadratic formula बोला जाता है, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक, Quadratic formula जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है, Quadratic formula, ठीक है। तो Quadratic formula क्या होगा आपका? तो Quadratic formula या द्विघात सूत्र जिसको बोलते हैं हम लोग, द्विघात सूत्र यहीं से पढ़ना है आपको, बहुत चीजें यहीं से निकालनी है। द्विघात सूत्र, तो द्विघात सूत्र जो है, द्विघात सूत्र पढ़ना है हम लोगों को, ठीक है। द्विघात सूत्र, ठीक है, सूत्र होता है, ठीक है। तो आ, सूत्र, द्विघात सूत्र, चलिए द्विघात सूत्र। तो यहां पर हम लोग सूत्र जो लिख लेते हैं वो होता है x equal to minus b plus minus root में डी, डी, डी क्या होता है, b square minus four a c और अपान टू ए। ये कहां से आ गया सब? तो ये कहीं से आया नहीं है, ये इसी का है, a x square plus b x plus c equal to zero. तो जो ये एक्स का वैल्यू होता है उसके दो आंसर होते हैं, पहले दो आंसर होते हैं, एक को हम लोग अल्फा, एक को बीटा बोलते हैं, बोलेंगे हम सब बताएंगे, ठीक है। तो यहां पर a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है। तो आ, इसी में से जो ये ए है वही ए है, बी है वही बी है, कोई भी सवाल दिया रहेगा उससे इसी को कंपेयरिंग करके इसी में लगा देंगे। अधिकतर जो 80% क्वेश्चन है इसी पे लगाएंगे हम लोग, ठीक है। तो 80% क्या किसी पे जो जिस पे लग जाए लगा देते हैं तुरंत हम लोग। A x square plus b x plus c equal to zero, इसी में से a x equal to b minus b plus minus root में b square minus four a c, जो ये अंदर लिखी हुई चीज है इसी को विविक्त कर बोलते हैं, ठीक है। ठीक है, तो जरा इंक भर लिया जाए, इंक की हो गई है इसमें कमी और लिखने में दिख नहीं रहा है सही सही, तो जरा इंक भर लिया जाए, ठीक है। आप वीडियो में बने रहेंगे, एकदम भटकेंगे नहीं इधर उधर कहीं भी। तो मार्कर को पानी पिला चुके हैं हम। चलिए अब आगे, A x square plus b x plus c, कोई भी क्वेश्चन दिया है उसको हम लोग तुरंत ए बी सी यहां से निकालेंगे इस फार्मूले से हम लोग, और इसमें अप्लाई कर देंगे तुरंत, ठीक है। जो इसके अंदर जो चीज लिखी हुई है इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, विविक्तकर बोलते हैं। इसी के अंदर जो लिखा हुआ है इसी को, मतलब इसी को हम लोग डी से दिखाते हैं, इसको बोला जाता है विविक्तकर, इसको बोलते हैं हम लोग विविक्तकर डिस्क्रिमिनेंट, विविक्तकर, विविक्तकर, इसको बोलते हैं हम लोग विविक्तकर, विविक्तकर, या इसी को डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। डी इक्वल टू होता है b square minus four A C, D equal to होता है b square minus four A C, इसी को विविक्तकर बोला जाता है, ठीक है। इसको डिटेल में अभी देखेंगे हम लोग, पहले आप देख लीजिए x equal to minus b plus minus root में b square minus four A C और अपान टू ए, ठीक है। तो ये होता है डी इक्वल टू विविक्तकर, और ये इसको डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, d equal to b square minus four A C, जो ये रूट के अंदर लिखा हुआ है इसी को कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। तो आ, इसको थोड़ा सा और डिटेलिंग की जाए तो डिटेलिंग की जाएगी, ठीक है, डिटेलिंग कर दिया जाए ढंग से, इसको साफ कर दिया जाए पूरा, जगह ज्यादा रहेगा तो ज्यादा जल्दी जल्दी समझाया जाएगा। चलिए देखिए, तो यहाँ पर जो ये व्यक्त कर है डी, क्योंकि यही चीज जो है रूट में है, यही चीज जो है रूट में, तो उसके दो दो मूल होते हैं और वो रूट में ही सब खेल होता है, ठीक है। तो ठीक है, तो d इक्वल टू है b square minus four A C, b square minus four A C, और यही चीज जो है वो किसमें है, रूट में है, रूट में यही d था, ठीक है। तो ये जो विविक्तकर है d equal to b square minus four A C, ये क्या रहेगा तो क्या होगा, तो यहां पर, यहां से कहानी हम लोग शुरू करेंगे, nature of roots, nature of roots की कहानी यहां से शुरू होगी, ठीक है। मूलों की प्रकृति जिसको बोलते हैं, मूलों की प्रकृति, प्रकृति, ठीक है, मूलों की प्रकृति कैसी होगी यहां से। तो जो ये d का मान है या तो जीरो से बड़ा या बराबर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है d का मान, d का मान कुछ भी हो सकता है, दो हो सकता है, मतलब दो का भागों में इसको बांट दिया जाएगा। एक तो होगा d जीरो से छोटा होगा तब, ठीक है, तो d जीरो से छोटा होगा का मतलब क्या है कि वो निगेटिव होगा, निगेटिव होगा, ठीक है, धन ऋणात्मक होगा, निगेटिव होगा। डी जीरो से छोटा का मतलब निगेटिव ही होता है, जीरो से छोटा। तो निगेटिव अगर है, ठीक है, तो निगेटिव है तो उसको हम लोग बोलते हैं काल्पनिक मूल, उसको बोलते हैं हम लोग काल्पनिक मूल, या इसको बोलते हैं वास्तविक नहीं, ठीक है, वास्तविक नहीं होता है वो, वास्तविक नहीं। अगर रूट में निगेटिव चीजें आ गई तो उसको बोलते हैं वास्तविक नहीं है वो, ठीक है, नॉन रियल नंबर है वो, नॉन रियल नंबर, ठीक है, तो नॉन रियल है, रियल नहीं है वो, या उसी को इमेजिनरी बोलते हैं, इमेजिनरी इमेजिनरी नंबर, ठीक है, इमेजिनरी रूट्स, ठीक है। वो रूट्स जो है वो काल्पनिक है, इमेजिनरी है, वो बस है, तो उनको जो है उनको वास्तविक नहीं बोला जाता है। क्वेश्चन में साफ साफ लिखा रहता है, अगर है तो ही लगाइए क्वेश्चन, ठीक है। तो डी जब जीरो से बड़ा होता है तो हम लोग बोलते हैं कि जो मूल हैं, जो मूल हैं वो वास्तविक होंगे, मतलब रियल में एग्जिस्ट करेंगे, वो रियल होंगे, रियल रूट्स, ठीक है। तो रियल रूट्स होंगे, ठीक है। उसमें भी कई कैटेगरियां होंगी इसमें, ठीक है, इसकी कैटेगरियां कई है, तो उनको हम बांट के आपको सिखा देते हैं। डी इक्वल टू जीरो अगर हो गया तो उस केस में जो होता है, जो दोनों मूल आते हैं आपके, दो दो मूल होते हैं, प्लस माइनस करके है ना, जो उसमें minus B plus minus root में डी अपान टू ए, तो जब वो प्लस माइनस है वहां पे, तो एक बार प्लस एक बार माइनस होते हैं, दो दो आंसर वही है, वहीं पे लिखा जाता है। तो डी इक्वल टू जीरो है, मतलब जो वो जो डब्बे के अंदर है ना, ये जो डब्बे के अंदर जो फार्मूला है x equal to minus B plus minus root में डी और अपान टू ए, जब यही मटेरियल जीरो हो जाएगा यही, तो ये तो खत्म हो गया ना, ये जब जीरो हो गया तो खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, तो बस एक ही आंसर आता है, मतलब एक ही आंसर नहीं, दो आंसर आते हैं, लेकिन एक ही आता है। जो जैसे एक सवाल लगाया था हम लोग, पूर्ण वर्ग था, तो ऐसे केस में ये होता है पूर्ण वर्ग, ऐसे केस में होता है पूर्ण वर्ग। और अगर आपको मालूम हो गया कि d इक्वल टू जीरो है, पूर्ण वर्ग है, यानी कि परफेक्ट स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर है, तो आपको कुछ नहीं करना है, x इक्वल टू डायरेक्ट आपको आंसर लिख लेना है minus b upon two a, यही आंसर है आपका, यही आंसर आता है, तुरंत आप यही निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पूर्ण वर्ग होगा, वास्तविक तो होंगे, पूर्ण वर्ग होगा, ठीक है, और पूर्ण वर्ग होगा और उसको बोलते हैं एक समान मूल, ठीक है ना। आंसर यक्स का मान जो है माइनस बी अपान टू होंगे और एक समान होंगे, ठीक है, एक समान जिसको बोलते हैं, तो या इक्वल, इक्वल, इक्वल रूट्स, ठीक है, इक्वल रूट्स दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। दूसरा कंडीशन जो है वो ये है कि डी, डी अगर जीरो नहीं है, मतलब डी जो है जीरो से बड़ा है, ठीक है, तो जीरो से बड़ा है, बस उसमें कई कंडीशन हम लोग बना सकते हैं, पूर्ण वर्ग है नहीं है, वो जो पूर्ण वर्ग, पूर्ण वर्ग मतलब ये जो है परफेक्ट स्क्वायर, वो नंबर ही है परफेक्ट स्क्वायर, और ये डी जो है पूर्ण वर्ग, ये, ये डी बराबर जीरो, मतलब ये पूर्ण वर्ग, ये डी बराबर जीरो है, पूर्ण वर्ग का मतलब वो जो इक्वेशन दिया रहेगा A x square plus B x plus C equal to type का, वो पूर्ण वर्ग होगा, ठीक है। अगर डी जो है जीरो से बड़ा है और डी जो है डी पूर्ण वर्ग अगर है, ठीक है, तो डी पूर्ण वर्ग है, डी पूर्ण वर्ग है, तो वो रूट से बाहर निकल जाएगा, तो वो जो है परिमेय संख्याएं आएंगी। मतलब अगर डी जीरो से बड़ा है और डी जो है पूर्ण वर्ग है, डी जो है वो क्या है, पूर्ण वर्ग है, पूर्ण वर्ग है मतलब परफेक्ट स्क्वायर है ये। तो परफेक्ट स्क्वायर का मतलब यही है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे डी है तो इसमें मान लीजिए उनचास आ गया, तो उनचास का रूट क्या होता है, सात, तो सात इससे बाहर आ गया, तो अब जब ये जो सब चीजें दिख रही हैं वो किसमें आ गई, रूट से बाहर निकल गया वो, तो रूट से बाहर निकल गया तो वो परिमेय संख्याएं आती हैं, परिमेय संख्याएं, हाँ परिमेय संख्याएं उसे कहते हैं। तो अलग अलग तो आएंगे, अलग अलग जो मूल है वो तो अलग अलग आएंगे, ठीक है, डिफरेंट रूट्स आएंगे, अलग अलग रूट्स आएंगे।
अलग अलग रूट्स, आ, लेकिन वो होंगे, आ, परिमेय, परिमेय या जिसको बोलते हैं हम लोग रेशनल नंबर होंगे, रेशनल, रेशनल नंबर, ठीक है। तो अब जो है इसके बाद डी मतलब जीरो से बड़ा ही होगा, और उस समय डी जो है बस बड़ा होता है, पूर्ण वर्ग नहीं होता, पूर्ण वर्ग नहीं, पूर्ण वर्ग नहीं, तो बस जो है पूर्ण वर्ग मतलब कंप्लीट स्क्वायर ये नहीं, डी जो है डी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, डी जो है डी मतलब जो ये उनचास जैसे हम लिखे हैं तो पचास आ गया वहां पे, वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो वो रूट में ही फंस जाएगा, उसी रूट में रह जाएगा। तो रूट में अगर रह जाएगा तो क्या होगा, परिमेय नहीं वो अपरिमेय हो जाएगा, तो जो है वो अपरिमेय आ जाएंगे। अच्छा, अपरिमेय जब जैसे होते हैं तो उनके मूल, जैसे मान लीजिए कोई भी मूल है, जैसे मान लीजिए कि हम लिखते हैं तो एक यक्स इक्वल टू लिख देते हैं, अ, अगर हम बता दें कि वन प्लस रूट टू है ये है, तो आप दूसरा मूल पक्का लिख देंगे कि वन माइनस रूट टू होगा, क्योंकि यही प्लस माइनस वही हटाना रहता है, तो यहाँ पे हटाएंगे तो वो जो दूसरा वाला है वो माइनस बस वहां पे लगा देना है सीधे आपको, ठीक है। तो ऐसा इसमें, अ, सिमिलैरिटी होती है, ठीक है, वही होता है, बस वहां पे माइनस लगा देना रहता है। तो ये पढ़ाने वाली टॉपिक्स ये जो है वो खत्म हो चुके हैं, ठीक है। आपको पढ़ाने के लिए बस इतना ही था, मतलब पढ़ाने के लिए बस यही है कि यही आपको पढ़ाया जाता है। अब आपको क्वेश्चन लगाए जाएंगे एकदम बोर्ड के सभी क्वेश्चन। आपको अगर कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट में किसी तरह बस लिख दीजिए, एक बार लिख के भेज दीजिए, आपको वो क्वेश्चन बहुत जल्द से जल्द आपको बता दिया जाएगा, ठीक है, एकदम आपको बता ही दिया जाएगा, अब एकदम जान जाएंगे उसको, ठीक है। तो चलिए, तो हम इसको मिटाते हैं और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो क्वेश्चन जो भी, अ, प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए होंगे उन क्वेश्चन को हम रख देंगे, ठीक है। इसको ढंग से लिख लीजिएगा सब, ठीक है, पीछे करके वीडियो, ठीक है। तो इसको लिख लीजिएगा आप लोग, और आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चंस उठाते हैं, क्वेश्चन उठाते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हम एक क्वेश्चन लिख लेते हैं, अ, x square, x square plus B, अ, बी एक्स, यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर लिख लेते हैं, प्लस बी एक्स प्लस के। अच्छा, यहाँ पे कुछ चीजें और बची हुई हैं, ठीक है ना, कुछ चीजें बची हुई हैं तो जिनको अभी बाकी रह गया, अ, माफ कीजिए उसके लिए, उसको हम फिर से बता देते हैं एक बार, ठीक है। अ, रूट्स, जो रूट्स हैं उनमें हम लोग दो चीजें पढ़ना रहता है, sum of roots, sum of roots, और जो दूसरा है सम ऑफ मतलब, अ, मूलों का योगफल, मूलों का योगफल, और यहां से सम ऑफ, अ, रूट्स हो गया, अ, product of roots, product of roots, ठीक है, मूलों का गुणन, मूलों का योगफल, मूलों का गुणन। तो मूलों का योगफल आ, क्या होगा? मूलों का योगफल, योगफल मतलब सम का मतलब जोड़ना होता है, इसका मतलब प्लस करना है, प्लस इसका मतलब होता है, मूल से मतलब गुणन, गुणन का मतलब गुणा कर देना, मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। तो जैसे हम लोग दोनों को मूल मानेंगे, जैसे मान लीजिए x इक्वल टू क्या था, minus b plus minus root में b square minus four c है, जिसको डी से दिखाते हैं हम लोग, और अपान टू यही है। तो इसमें जो दो मूल हैं इसमें अल्फा एक को नाम दिया जाएगा, एक को बीटा नाम दिया जाएगा। तो माइनस बी और यहाँ पर एक बार प्लस लिख लीजिए रूट में डी और अपान ये जो है नीचे टू ए, और यहाँ पे बार बार बोलेंगे तो बार बार आपको याद होगा, ज्यादा याद होगा, दिमाग में एकदम छप जाएगा, वो छवि हो जाएगा उसकी। तो अल्फा बीटा ये अलग अलग हो गए, इनमें से आप क्या करिए, सबको जोड़ दीजिए, दोनों को, दोनों को जोड़िए। तो alpha plus alpha plus beta, इन दोनों को जोड़िए, यही ना निकालना है दोनों सम ऑफ रूट्स। तो ये रूट्स हैं, इनको जोड़ दीजिए। तो रूट्स हैं नीचे दोनों के बराबर हैं, तो नीचे बराबर तो नीचे टू ए लिख लीजिए। यहाँ पर माइनस बी और प्लस रूट में डी है तो ठीक है, यहाँ पे माइनस बी है तो ठीक है, माइनस रूट में डी है तो ये भी ठीक है। तो ये ये जो है कट गया, प्लस में ये माइनस में कट गया, माइनस बी माइनस बी ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस टू बी नीचे टू ए, तो टू से टू गए, माइनस बी अपान ए हो गए। तो alpha plus beta equal to हो जाएगा, यहाँ पर सीधे सीधे आप आ, आ, दिख लिख लेंगे, समझ लेंगे, बी बाई ए, ठीक है, बी बाई ए हो गया। तो आप एकदम ढंग से जरा देख लीजिए जाए, यहाँ पे कैमरे में आ रहा है कि नहीं, ठीक है, मेहनत बेकार हो जाएगा नहीं तो, ठीक है, कैमरे में है एकदम। आगे आगे हम लोग, ये हो गया आपका काम तमाम। दूसरा अल्फा इंटू बीटा ये निकालना है। तो अल्फा ये है, बीटा ये, इनका मल्टीप्लिकेशन कर देना है बस। हम करके दिखा रहे हैं, करना नहीं चाहते हैं लेकिन करके दिखा दे रहे हैं फिर भी। तो माइनस बी प्लस रूट में डी कहेंगे कितना छोड़ क्यों रहे हैं आप, upon two a, minus b plus root over d upon two a, ठीक है। और इसी का मल्टीप्लाई कर देना है इसमें, माइनस बी माइनस, दोनों चीजें माइनस में लिखी हुई हैं, ये भी माइनस में लिखा है, ये भी माइनस में लिखा है। हम एक काम करते हैं, माइनस को बाहर निकाल देते हैं, तो माइनस को उसका बाहर निकाल के यहाँ पे माइनस लगा देते हैं, यहाँ पे माइनस लगा दिए। अब जो है कहाँ गया जी, यहाँ पे माइनस में जो था ये प्लस में हो जाएगा, बी प्लस रूट में डी और नीचे जो है टू ए ही है तो टू ए लिख लेंगे, ठीक है, टू ए। अच्छा ये बी है, ध्यान से समझेंगे। अच्छा ये जो माइनस है इसको हम दे दे रहे हैं, इसको माइनस दे दे रहे हैं, जो माइनस वहां से निकाले इसको दे दे रहे हैं। तो ये जब माइनस देंगे तो ये बी माइनस रूट में डी हो जाएगा माइनस डी हो जाएगा और नीचे अपान टू ए, टू ए और इंटू यहाँ पर बी प्लस रूट में डी, बी प्लस रूट में डी और नीचे टू ए। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये जो बी है, b minus A minus B, A plus B वाला फार्मूला लगा लेंगे हम लोग, ठीक है, ठीक है। तो ये बी माइनस रूट में डी, बी प्लस रूट में डी, तो फार्मूला होता है इस पहले वाले का स्क्वायर कर दीजिए फिर माइनस दूसरे वाले का। तो पहला वाला जो है इसमें बी है, उसका पहले वाला बी है उसका स्क्वायर कर दिए, फिर माइनस रूट में डी है उसका स्क्वायर कर दीजिए, नीचे जो है टू ए का टू ए में मल्टीप्लाई होगा तो टू ए का स्क्वायर कर देना सीधे बस। ऊपर बी का स्क्वायर करिए तो बी का स्क्वायर करेंगे तो बी स्क्वायर हो गया और माइनस रूट में डी का स्क्वायर करेंगे तो बस डी हो जाएगा। इसकी खोपड़ी उड़ जाती है रूट वाली, कोई भी चीज रूट में है उसका स्क्वायर करना है तो टोपी उड़ा दीजिए रूट वाली, ठीक है। तो अपान two A, two A sorry two A का स्क्वायर करना है तो स्क्वायर लिख लेना है। चलिए अब क्या कर सकते हैं, आप कहेंगे सर आप क्या, क्या कैसे करें इसमें, कैसे लगेगा, तो अब यार हम हैं ना, क्यों घबराते हैं आप। बी स्क्वायर माइनस डी की जगह पे आपको लिखना ही क्या रहता है, B square minus four A C. नीचे अब स्क्वायर कर लीजिए, टू का स्क्वायर फोर, ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, मजा आ रहा होगा आपको। बी स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, ये माइनस अंदर ले जाइए, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस बी स्क्वायर, ये माइनस माइनस ये प्लस फोर ए सी, नीचे जो है फोर ए स्क्वायर आप लिख लीजिए, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर उड़ा दीजिए, फोर से फोर उड़ा दीजिए, इसके पावर से इसका पावर उड़ा दीजिए, सी बाई ए हो गया। तो alpha into beta equal to C by A पढ़ाने के लिए कुछ बचा नहीं, ठीक है। अब क्वेश्चन हम लिखेंगे, आप इन सबको ढंग से नोट कर लीजिए, ठीक है, ढंग से नोट कर लीजिए। इसके बाद हम क्वेश्चन पे क्वेश्चन धड़ाधड़ क्वेश्चन एकदम लाइन लगा देंगे, ठीक है, क्वेश्चनों की, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। तो हम लोग इतने क्वेश्चन कर देंगे, इतने क्वेश्चन कर देंगे, इसके बाद जरूरत नहीं पड़ेगी आपको कोई अलग से क्वेश्चन लगाने की। इसी क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस करके चाहे कोई भी एग्जाम हो, टेंथ, टेंथ तक, ठीक, इसके आगे का नहीं है, क्लास टेंथ के लिए ही है, ठीक है। उसके पीछे के जितने भी लोग हैं आप देख सकते हैं, एकदम मन से देखिए, एकदम आपको समझ में आ जाएगा, चाहे आठ के हों चाहे सात के हों, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। सात तक के स्टूडेंट को आराम से समझ में आ जाएंगी सारी बातें, वो एकदम सीख जाएंगे, ठीक है। हम क्वेश्चन एक एक करके सभी क्वेश्चन उठाएंगे, हर तरह के क्वेश्चन उठाएंगे, ऑप्शनल एक one marker, two marker, four marker, जो भी होगा हर तरह के क्वेश्चन उठाए जाएंगे, एकदम सिखा दिया जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जैसे क्वेश्चन है k minus one x square plus ये जो भी लिखा हुआ है के मूलों का योगफल और गुणनफल बराबर हैं, ठीक। यहाँ पर मूलों का योग, अ, योगफल मतलब सम ऑफ रूट्स और यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यानी कि ये अल्फा प्लस बीटा। देखिए आप जो है जो मेन मुख्य रूप से नोट्स जो बताए गए हैं आपको, उस नोट्स को लिखिए एक जगह, उस नोट्स को मुख मुख एक पेज का होगा ज़्यादा से ज़्यादा, शॉर्ट नोट लिखिए एकदम, उस पर एक पेज लिख लीजिए पहले पीछे वीडियो करके, उसको सब लिख लीजिए, उसके बाद बैठिए हमारे साथ, इसको देखिए वीडियो को ढंग से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए लिखा है कि मूलों का योगफल, मूलों का योगफल मतलब ये अल्फा प्लस बीटा, ये ना बोल रहा है मूलों का योगफल मतलब सम ऑफ रूट्स, और इक्वल टू गुणनफल बराबर है तो अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा कर देंगे। अच्छा अभी इसको आप देखेंगे नोट्स में आप, तो alpha plus beta equal to B by A है, उसमें माइनस बी बाई ए, और alpha into beta equal to होगा सी बाई ए, तो नीचे ए से ए खत्म हो गए, तो यहां पर आ जाएगा minus B equal to C. के का मान पूछ रहा है, यस डायरेक्ट लगा लेंगे हम लोग। अब देखिए यहां पर आप ए बी सी डी ये कौन होगा, तो आप जानते हैं कि इसको लिखिए ए एक्स स्क्वायर और प्लस बी एक्स और प्लस सी, बस ऐसे लिखा जाता है। तो माइनस तो माइनस बी की जगह खोजिए, देखिए यक्स की जगह यक्स है, बी की जगह ये पूरा ये यक्स के साथ जो भी है इधर वो बी के साथ, मतलब वही जो यक्स के साथ बी है वही यहाँ पर बी है। तो यहाँ पर बी की जगह पे आपको वहां पे लिखना है टू के प्लस वन लिख लेना है, ठीक है। सी की जगह पे आपको यहाँ पर देखिए, देखिए ध्यान से, यहाँ पे प्लस की जगह प्लस लिखा है, नहीं लिखा है, तो यानी कि माइनस जो है नाइन प्लस के आपको लिखना पड़ेगा, नाइन प्लस के, तो माइनस से माइनस उड़ा दीजिएगा, ये के प्लस में है इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो टू के में से के घटा देंगे तो बस के बच जाएगा। वन लिखा है, वन को उधर लेकर चले जाएंगे आप, तो नौ लिखा है, एक ले जाकर उधर घटा देंगे तो नौ में से एक घटा देंगे तो आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर के इक्वल टू एट आ जाएगा, ये बी is your मतलब ये आंसर is B option, ठीक है, एट is your answer. समीकरण eight minus K x minus two x square के दो मूल परिमाण में परिमाण में समान है तथा चिन्ह में विपरीत है, तो के का मान है, ठीक है, अलग अलग कहानी है, ठीक है। क्या कर सकते हैं हम लोग, क्या कर सकते हैं, तो पूछ क्या रहा है, के का मान बताइए, के का मान क्या होगा, ठीक है। तो हम लोग लगा लेंगे, दोनों दो मूल जो है परिमाण में परिमाण में परिमाण में बराबर है, पर दो मूल परिमाण में समान है, ठीक है, उनका जो मैग्नीट्यूड है वो इक्वल है, मैग्नीट्यूड इक्वल है तथा चिन्ह में विपरीत है, चिन्ह जो है उनका साइन अलग है, मतलब एक दो है तो एक माइनस दो है, ठीक है। तो यहां पर कंडीशन ये वाली है, x square minus A square वाली कंडीशन है, ठीक है ना, समझ रहे हैं। इसको आप उधर ले जाएंगे टांग के तो ए स्क्वायर हो जाएगा प्लस माइनस ए, दो है माइनस दो है दूसरा वाला, तो इसका आंसर आपको निकालना है। तो क्या होगा, के का मान क्या होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए, तो के जीरो होना चाहिए, सीधी सी बात है, के का मान जो है यहाँ पे जीरो होना चाहिए। और चलिए हम लोग लगाते हैं, अल्फा इक्वल टू बोल रहा है कि बीटा तो होगा लेकिन उसका माइनस होगा उसमें, जो दोनों रूट्स हैं वो ऐसे होंगे, ठीक है ना, दोनों रूट्स बराबर होंगे। तो अगर जैसे मान लीजिए alpha plus beta equal to आप जानते हैं क्या होता है, सी अपान ए होता है। तो यहाँ पे अल्फा बीटा की जगह पे आप जो है क्या लिख सकते हैं, बीटा की जगह माइनस अल्फा लिख सकते हैं, कट जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि उनको जोड़ने पे जीरो होगा, ठीक है। इसको अगर इधर लेकर जाएंगे तो alpha plus beta equal to zero और alpha plus beta equal to C by alpha plus beta equal to minus B by A होता है। नोट्स लिखिए, एकदम साफ रखिए। तो माइनस बी, तो आपको कैसे देखना है, अच्छा यहां पर आप ध्यान से देखेंगे तो ये थोड़ा सा उल्टा है, सीधा कहानी लिख दिया है यहाँ पे, इसको सीधा लिखना चाहिए, आप सीधा करिएगा हमेशा, एक्स स्क्वायर हमेशा पहले लिखना चाहिए आपको। तो माइनस टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस टू एक्स स्क्वायर, और ये पूरा आ रहा है, वीडियो में पूरा आ रहा है, हाँ चलिए ठीक है, पूरा आ रहा है, ठीक है, पूरा आ रहा है, ठीक। तो अब जो है यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो गया, माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये पहले लिख लेंगे, फिर यक्स वाला, पहले यक्स स्क्वायर फिर यक्स, तो माइनस के यक्स यहाँ पे लिख लेंगे, और ये plus eight equal to zero. यहाँ पर इसके नीचे लिख लीजिए A x square plus B x plus C equal to zero, ऐसे लिख लेंगे आप। बस कुछ नहीं करना, कुछ कर, कुछ नहीं करना, इस ए को इधर ले जाएंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, लेकिन रख लीजिए, फिर भी रख लीजिए। माइनस बी, बी माइनस है तो ठीक है, माइनस बी, बी की जगह पे माइनस के, तो माइनस के लिखिए। ए की जगह पे बताइए, ए की जगह पे क्या है, ए की जगह माइनस टू, तो ये कुछ भी कर लेना, कुछ भी कर ले, इधर ले जाएंगे तो के बराबर तो जीरो ही होगा ना, किसी भी हालत में ऐसा होगा, मूलों का योग जीरो होगा, तो के बराबर यहां से आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन बी, इसका भी ऑप्शन जो है बी आपका आंसर है, ठीक है। तो इसको बढ़िया से देख लीजिए, पीछे भी कर के देख सकते हैं आपको, आपके पास ये सुविधा है इसमें, ठीक है। तो हम आगे क्वेश्चन बढ़ाते हैं, ठीक है, इसको आप नोट करिए। ये रहा आपका second question, third question. Third question आप रोक के पॉज करके लगा सकते हैं, हम चलिए समझाते हैं। समीकरण two x square plus five x plus four equal to zero लिखा है, बोल रहा है कि कैसा होगा, इसके मूल कैसे होंगे, मूल कैसे होंगे, मूल मतलब रूट्स कैसे होंगे इक्वेशंस के, परिमेय बराबर होंगे, परिमेय असमान होंगे, अपरिमेय होंगे, काल्पनिक होंगे। देखिए क्वेश्चन कुछ भी पूछे आपको, पहले तो वो जो शब्द लिखे रहेंगे उसके क्वेश्चंस लिखे जो वर्ड्स होंगे उसमें वो आपको आना चाहिए। आप एक सही सवाल लगाने वाले या सही आप गणितज्ञ, मतलब गणित लगाने वाले, गणितज्ञ करना ठीक, चलिए गणितज्ञ ही समझ लीजिए आप अपने आप को, आप तभी हो पाएंगे जब आप क्वेश्चंस को पहले तो पढ़ना सीखिए। क्वेश्चंस में जो वर्ड है हर एक वर्ड आपको आने चाहिए, ये नहीं कि आप तुक्का मार के सवाल लगा रहे हैं।
आपको सवाल पढ़ना है तो हर एक वर्ड का मतलब समझ में आना चाहिए, ऑप्शन जो भी सही हो हो, आपको हर ऑप्शन का आना चाहिए, पहले तो आना चाहिए सब, ठीक है, तभी आप होंगे। सवाल लगाना नहीं लगाना वो तो बहुत आसान बात होता है, सवाल लगाना या नहीं लगाना जो भी है। समीकरण या इक्वेशन जो भी लिखा है उसमें परिमेय, परिमेय का मतलब यही है कि जिसको आप पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं उसी को परिमेय बोलते हैं, सीधी सी बात। बराबर यहाँ पे लिखा है कि परिमेय जो मूल होंगे, जैसे दो है तो दूसरा भी दो ही होगा, यही बोल रहा है। परिमेय होंगे, जैसे परिमेय का मान लीजिए दो आया तो दूसरा वाला भी दो ही रहेगा, यही बोल रहा है वो। परिमेय असमान, परिमेय असमान का मतलब एक दो है मान लीजिए तो दूसरा वाला माइनस दो आ गया। यहाँ पे लिख रहा है अपरिमेय, अपरिमेय का मतलब रूट में आ गया कोई चीज। काल्पनिक का मतलब यह है कि रूट में कुछ माइनस में निगेटिव आ गया तो उसको काल्पनिक बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये सब खेल जो है आप डी से ही खेलते हैं हम लोग। डी जो होता है विविक्त कर जिसको बोलते हैं, तो डी आप यहां से निकाल लीजिए। तो यहां पर जो लिखा है two x square plus five x plus four equal to zero, ठीक है। तो यहां पर अब डायरेक्ट मन में भी सवाल लग सकते हैं, b square minus four a c होता है तो बी ये रहा पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस हो गया, फोर ए सी तो चार दूना आठ, आठ चौक बत्तीस, ऐसे कर लेंगे। लेकिन आपको देखिए, सीखिए, नहीं सीख, नहीं जानते तो सीखिए। तो d इक्वल टू होता है b square minus four a c, ठीक है। इसके नीचे लिख लीजिए a x square plus b x plus c. देखिए एकदम ध्यान समझेंगे ना तो एकदम समझ में आ जाएगा। हमारे समझाने का मतलब आना ही तो आना है, आना है ही है, हम समझा दिए, आ गया, खत्म, ठीक है। बी की जगह पे पांच, तो पांच, यहाँ पे देखिए प्लस प्लस सब एकदम सब कुछ मिलाते हैं। यक्स के आगे बी लिखा है, यक्स के आगे पांच लिखा, प्लस है प्लस है, ठीक। तो पांच का square minus four into a, a x square के एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स स्क्वायर है, ए की जगह पे क्या लिखा है दो, तो दो इंटू सी की जगह पे चार, तो चार, तो पांच का स्क्वायर ये पच्चीस हो गया, माइनस चार दूना आठ, आठ चौके बत्तीस। ये जो निगेटिव वाला मटेरियल है ये बड़ा है पच्चीस से, इतने से काम खत्म हो गया। ये निगेटिव मालूम हो जाएगा ये कि निगेटिव है, तुरंत आपको निगेटिव मतलब, अ, डी जो है, डी जो है यहां से आ जाएगा, डी निगेटिव हो गया, d less than zero, d negative, negative हो गया डी मतलब काल्पनिक। यही तो अभी देखिए नोट्स देखिए, बोल रहे हैं ना कि नोट्स आप लेके बैठिए, तो काल्पनिक जो नोट्स हम बता दिए उसी को लेकर बैठना है आपको, देखते रहना है कि हाँ ये है तो वो होगा, ये है तो वो होगा। डी लेस देन कैसे कैसे देख रहा हूँ, बत्तीस में से पच्चीस घटाइए तो पांच इसमें दो इसमें सात, तो डी इक्वल टू यहां से आ जाएगा माइनस सात, माइनस सात होता है ना निगेटिव, निगेटिव है ना वो जी जो छोटा है ना, तो ये, अ, काल्पनिक वाला ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चंस उठाए जाएंगे, ठीक है, और क्वेश्चंस हम लोग लेंगे, ठीक है, अ, तो इसको भी नोट करिए आप, ठीक है। चलिए, अ, अब ये आगे क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। जितने भी क्वेश्चंस हैं ये, अ, यूपी बोर्ड में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आप, और एक बात और है कि हम बार-बार ये बात बोल रहे हैं कि आपको इसके बाद कुछ और लगाने की जरूरत नहीं है इस चैप्टर में, अगर ये पढ़ा दिया गया है तो। चाहे वो क्वेश्चन अगले साल, उसके अगले साल, उसके अगले साल, कितने भी साल आते जाएं, क्वेश्चन यही रहेंगे, इसी में ऐसे ही रहेंगे क्वेश्चन, ठीक है। हम कोशिश यही करेंगे कि हर एक क्वेश्चन समझा दिया जाए, इसीलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है, इसीलिए आपका आपको पूरा समझा दिया जाएगा। तो यहाँ पर समझिए आप, देखिए three x square minus twelve x plus k equal to zero के मूल बराबर है, मूल मूल बराबर है तो के का मान पूछ रहा है, तो मूल बराबर है तो आप नोट्स लिखे होंगे, नोट्स आप छाप लीजिए, कहीं चिपका लीजिए जब लगा रहे हैं तो। मूल बराबर है इसका मतलब डी बराबर जीरो, यानी कि विविक्त कर जीरो होता है, डिस्क्रिमिनेंट जीरो होता है, और ये डिस्क्रिमिनेंट होता है b square minus four a c equal to zero. तो यहाँ से ये जो चीज है यहाँ से निकाल के लाइए, माइनस फोर ए सी जो है उसको टांग को उधर ले जाइए, तो b square equal to four a c, b की जगह पे कितना है बताइए, या इसको इधर ही लिख सकते थे। चलिए बी की जगह पे आप जानते हैं कि इसके नीचे आप ए एक्स स्क्वायर और plus b x plus c, आप अलग लिख के क्वेश्चन लगा सकते हैं। तो बी की जगह पे यहाँ पे देखिए एक्स की जगह पे एक्स है, ठीक, प्लस की जगह पे माइनस है, तो प्लस की जगह प्लस रहना चाहिए, तो मतलब बी की जगह पे ये पूरा मटेरियल है ये, तो बी बराबर माइनस बारह, तो माइनस बारह का स्क्वायर करना है, ठीक है, कर दीजिए। Four into a, x square की जगह पे एक्स स्क्वायर, ए की जगह पे थ्री, तो थ्री यहाँ पे इंटू सी, सी की जगह पे क्या लिखना है आपको, सी की जगह पे के है तो के लिख दीजिए, ठीक है। ये माइनस बारह का स्क्वायर करेंगे तो माइनस प्लस ही हो जाना है अभी, चार तिहाई बारह, तो बारह से इसका एक पावर उड़ा दीजिए, तो के इक्वल टू आ गया बारह, तो यहाँ पे बारह वाला ऑप्शन टिक कर दीजिए। यहाँ पर जो है ऊपर बराबर है, नीचे जो है वही सेम हो जाएगा यहाँ पर, तो यक्स स्क्वायर प्लस पांच बराबर हो गया नाइन, तो यक्स स्क्वायर बराबर पांच को उधर ले जाइए, तो नौ में से पांच प्लस में इधर प्लस में है, या ऐसा समझ लीजिए पांच में क्या जोड़े कि नौ हो जाए, तो आप कहेंगे कि नौ, चार जोड़िए सर, तो यक्स स्क्वायर की जगह मतलब चार है, तो यक्स का मान जो है जब रूट लेंगे इसका, तो रूट जब लेते हैं तो प्लस माइनस दोनों साइड का जब रूट लिया जाता है तो प्लस माइनस लगा देते हैं रूट के आगे, अंदर नहीं, अंदर मत लगाना गलती से। तो यहाँ पे चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, और ये आगे प्लस माइनस था तो प्लस माइनस दो, तो यहाँ पे खोज लीजिए कहाँ गया, तो ये ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही है इसका। आगे द्विघात समीकरण जिसके मूलों का योग जो है माइनस दो है, माइनस दो और गुणनफल माइनस आठ है, मूलों का योग माइनस दो, माइनस दो का मतलब जब जोड़ते हैं तो माइनस दो आना चाहिए, alpha plus beta equal to minus two, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो लिखे हुए हैं यही मूल है इसके, ठीक है। तो आप जो है मूलों का गुणनफल यही मूल होंगे इसके, तो गुणा करने पे आ रहा है आठ, ये आ रहा है आठ दूना सोलह हो रहा है, तो ये तो खत्म हो गया। यहाँ पर आ, ये इसमें ओपन कर दिया है ये, ठीक है। तो मूलों का गुणनफल होता है alpha into beta equal to c upon a, तो यहाँ पे सी जो है ये माइनस आठ है और ए यही ना होता है x square plus b x plus c, तो सी है सी बाई ए एक, तो ये माइनस आठ, तो ये वाला ऑप्शन सही है। X square plus two x minus आठ, यहां से अगर लगाएंगे तो लेकिन एक बार और बात, यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा भी लगा लीजिए, क्योंकि इसमें ऑप्शन भी बी वही आंसर आ जाएगा। ये अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, बी बाई, तो B by A, B by A क्या होता है, माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी, तो माइनस ये, ये माइनस है, ठीक है, तो माइनस बी, तो माइनस बी की जगह पे ये पहले से माइनस है यहाँ पे, तो वो माइनस दो अपान ए, ए की जगह पे वही एक है, तो ये एक माइनस माइनस प्लस, तो ये प्लस दो हो गया। यहाँ पर क्या दिया है, माइनस दो लिखा है, तो ये वाला कैंसिल हो जाएगा आपका, जब दोनों एक ही जैसा थे तो ये हो जाएगा ऑप्शन, ये कट जाएगा अपने आप। समीकरण पाँच x square minus three x, इसमें अगर ये, ये नहीं रहता ना तो एक ऑप्शन सही हो जाता अपने आप। अगर ऐसा है तो उसमें अल्फा प्लस बीटा भी निकालना पड़ेगा, इसीलिए दोनों चीजें दी हुई हैं, इसलिए आप खेल खेल जाएंगे सब ये, ठीक है, समझ रहे हैं बात। बस तो समीकरण पांच एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो के, जीरो के मूलों का योग होगा। मूलों का योग क्या होता है, alpha plus beta minus B upon A. Formula देखिए माइनस, तो आप जानते हैं कि इसके नीचे आप ए एक्स स्क्वायर प्लस या ऊपर कहीं लिखिए बी एक्स प्लस सी, ठीक है। तो बी की जगह पे कितना है यहाँ पे, बी की जगह माइनस तीन है, तो यहाँ पे माइनस ये लग गया, और बी की जगह पे यहाँ पे कितना लिखा है, बी की जगह माइनस तीन लिखा है, तो माइनस तीन लिख देंगे अपान ए, ए की जगह पे इसमें क्या लिखा है देखिए, एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स स्क्वायर, ए की जगह पांच, तो नीचे पांच लिख देंगे, तो माइनस माइनस कट गया, तीन बटा पांच पे तीन बटा पांच प्लस का, तो ये आप क्लिक कर देंगे इस पर, ठीक है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए ढंग से। चलिए तो ये आगे क्वेश्चंस हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो आगे क्वेश्चंस ये हम लोग लगाएंगे। आ, एक्स स्क्वायर माइनस चार इक्वल टू जीरो के मूल हैं, तो आप सीधे दिख रहा है कि माइनस चार को इधर लेकर जाएंगे तो चार किसका स्क्वायर होता है, दो का, तो इसमें ये सब ये दशमलव दो लिखा है, पॉइंट टू लिखा है, इसको ध्यान देंगे तो ये खत्म हो गया सब अपने आप, ये सही हो गया। ये दो का स्क्वायर, ये स्क्वायर है ना, स्क्वायर इसका, ये चार नहीं होगा, ठीक है। तो three x square minus two x plus one upon three का विविक्त कर निकालना है, विविक्त कर, तो इसको टांग के पहले तो इधर, इधर लिखिए, तो three x square minus two x plus one upon three, ये क्या होता है, ए एक्स स्क्वायर प्लस, अ, जीरो भी है बराबर। तो विविक्त कर निकाला जाएगा तो कैसे निकालेंगे, कैसे भी निकाल सकते हैं, डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, या तीन का इसमें गुणा कर दीजिए तीनों में और उधर भेज दीजिए, या डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, लगा दीजिए। तो फार्मूला होता है A x square plus B x और plus C equal to zero. हम लोग डायरेक्ट डी निकालेंगे तो डी होता है B square minus four A C, विविक्त कर डिस्क्रिमिनेंट बी की जगह पे माइनस दो है तो माइनस दो का square minus four into A, A तो ये तो एक्स स्क्वायर है, ए की जगह पे ये हो गया तीन, तो तीन इंटू सी की जगह पे सी, ये सी प्लस की जगह प्लस है, वन अपान थ्री, थ्री से थ्री फ्री, तो माइनस दो का स्क्वायर चार हो गया, माइनस चार, चार में से चार घटा देंगे जीरो, तो विविक्त कर हो जाएगा इसका जीरो, तो ये डी वाला ऑप्शन सही है। Two x square minus four x plus one equal to zero के मूल वास्तविक बराबर जो भी लिखा है ये, तो पहले तो इसका यहां से निकालना है हम लोगों को, डी बराबर क्या होगा, ठीक है। तो d बराबर निकालेंगे तो आप जानते हैं कि b square minus four A C, बार बार नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे नीचे लिख लिखेंगे a x square plus b x plus c, ठीक। तो b, b plus की जगह प्लस नहीं है, माइनस फोर, तो माइनस फोर इसका स्क्वायर, फिर minus four into a, a two, into c, c की जगह पे वन, तो वन लिख देंगे। तो माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो सोलह हो जाएगा ये, और चार दूना ये आठ एकम आठ, तो सोलह में से आठ घटाएंगे तो आठ। ये आठ जो है रूट में जैसे मान लीजिए आठ लिखा रहेगा तो रूट से बाहर तो पूरा नहीं आएगा, इसको फैक्टराइज कर देंगे भले फोर इंटू टू लिख के, तो टू रूट टू हो जाएगा। चार का वर्गमूल दो, चार का स्क्वायर रूट फोर का स्क्वायर रूट टू होता है, बीच में रूट टू। तो आ, क्या होगा कि ये आ, पहली बात ये काल्पनिक नहीं है, वास्तविक नहीं लिखा, वास्तविक नहीं या रियल नहीं का मतलब ये है कि काल्पनिक, काल्पनिक नहीं, काल्पनिक वास्तविक नहीं का मतलब काल्पनिक है नहीं है, वास्तविक बराबर बराबर नहीं होगा। बराबर तब होता है जब वहां पे d बराबर जीरो हो जाता है, पहला वाला खत्म हो गया, ये वाला बस वास्तविक लिखा है तो वास्तविक तो होगा ही, लेकिन अलग अलग होंगे तो ये बी वाला ऑप्शन सही है, ये वाला गलत हो जाएगा।
तो चलिए हम आगे अब हम लोग क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ना। ये है जो ये एनसीईआरटी 4.2 का, एनसीईआरटी 4.2 है ये, ठीक है ना, N C E R T, N C E R T। आप सभी कंसेप्ट देख चुके होंगे, हम उम्मीद करते हैं आप डायरेक्ट यहाँ पर मतलब इस वीडियो को यहाँ से शुरू नहीं कर रहे होंगे, तो आप जो है पहले वो कंसेप्ट सब सीख लीजिए, जो प्लस माइनस क्या होता है, कैसे होता है, वो सब चीज़ें आप ढंग से पहले उसको देखिए दो तीन बार। अगर नहीं आ रहा है तब आ गया तो, तो कोई बात नहीं है, एक बार भी मत देखिए, ठीक है। तो उन चीज़ों को आप देखिए, ढंग से देखिए, ठीक है। तो उनके बाद इसको लगाने में कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पे शुरू किया जाए तो हम आप लोगों को बताए थे कि एक्स स्क्वायर के आगे जो है, बताए थे, बताए हैं एक्स स्क्वायर के आगे जो है यहाँ पर एक है, एक्स स्क्वायर के आगे एक है, तो एक्स स्क्वायर के आगे एक है तो आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पे जो लिखा है उसको देखिए किसमें लिखा है, माइनस में लिखा है, ठीक है, माइनस में लिखा है। ये किसमें लिखा है, ये भी माइनस में लिखा है। तो हम बताए थे कि ये जो दिया हुआ है वो किसमें दिया हुआ है, माइनस तीन है, मतलब माइनस में दिया हुआ है। आंसर जो चाहिए आपको वो किसमें चाहिए, आंसर जो चाहिए वो माइनस दस है, वो भी किसमें दिया हुआ है, माइनस में दिया हुआ है। हम आपको बताए थे कि ये जो है आप, आपको दो भागों में तोड़ना रहता है इसको, तो दो भागों में तोड़ेंगे तो दो भागों में तोड़ने का मतलब ये हुआ कि दो चिन्ह होंगे, ठीक है। तो माइनस है तो दूसरा वाला क्या होना चाहिए, तो दूसरा वाला होना चाहिए प्लस, क्योंकि माइनस का प्लस में गुणा करेंगे तभी जाकर माइनस आंसर आएगा, ठीक है। तो आप जो है क्या करेंगे, माइनस का प्लस में जब गुणा करेंगे तो ये आएगा। और ऐसे केस में जब अलग अलग साइन होता है तो इस नंबर जो तीन वाला नंबर इसको बढ़ाना पड़ता है। बढ़ाने पड़ता है मतलब ये है कि तीन को आप चार लिख दीजिए,
पाँच लिख दीजिए, छः लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप एक से शुरू करेंगे, दो तीन ऐसे, तो आपको ज्यादा आगे नहीं जाना, नंबर बहुत छोटे दिए हुए हैं, उसी से आप तुरंत लगा सकते हैं। तो चार एक कम ये हो गया चार, तो अगर यहाँ पे माइनस चार दिया होता तो ये लगा देते आप, लेकिन यहाँ पर ये पांच दूना दस माइनस दस, तो ये माइनस दस दिया हुआ है तो आप ये वाला लगाएंगे, अठारह दिया होता तो ये लगा देते, और भी आगे लिख के आप सवाल खुद भी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर जब तोड़ेंगे माइनस तीन यक्स को तो ये माइनस छह, सॉरी माइनस ये वाला ना हमारा, ये डन हुआ है, ये वाला ये डन, तो माइनस फाइव, तो इसको लिख लेंगे माइनस फाइव यक्स, ठीक है। दूसरा वाला जो है प्लस टू, तो प्लस टू यक्स। एक बार हड़बड़ी नहीं करते हैं हम लोग, इसको देख लेते हैं कि यहाँ पे माइनस तीन यक्स था तो ठीक है, तीन को माइनस पांच एक्स प्लस दो यक्स लिख सकते हैं, हाँ लिख सकते हैं, पांच में से दो घटाएंगे तो तीन, बड़ा वाला पांच है, माइनस में है तो माइनस में आ जाएगा साइन, माइनस दस बराबर जीरो, यहां पर यक्स स्क्वायर। अब हम क्या बताए थे कि दो दो को पकड़िए, दोनों में कॉमन लीजिए, तो यहां पर इसमें, ठीक है, इसमें यक्स कॉमन ले लेंगे आप, तो ब्रैकेट में आ जाएगा यक्स माइनस फाइव। और आगे हम आपको बताए थे कि आप जो है इसमें कुछ कॉमन नहीं करना है, आपको कुछ नहीं करना है, कुछ करना ही नहीं है, आप ये जो लिखा है उसको लिख दीजिए, ठीक है। अब कहेंगे कि सर आप तो कर रहे हैं, कुछ नहीं करना है, फिर भी आप कर रहे हैं। यहाँ पर यक्स जो है यक्स लिख दिए, ठीक, लेकिन यक्स क्या है इसमें प्लस टू था, लेकिन हम तो बस यक्स लिखे हैं, तो ये जो प्लस टू है उसको ब्रैकेट के बाहर लिख दीजिए। अब जो है यक्स माइनस फाइव को एक ब्रैकेट में और यक्स प्लस टू को एक ब्रैकेट में लिख दीजिए। ये जो यक्स माइनस फाइव है वो एक ब्रैकेट में, जो बच गया इसमें से यक्स बच गया, ठीक है, प्लस प्लस ये टू टू बच गया। मूल ज्ञात करने हैं, तो मूल ज्ञात करने का मतलब क्या हुआ है, गुणनखंड मतलब Factorisation method से जो है आपको रूट्स निकालने थे। तो x minus five equal to जब जीरो होगा तो यक्स इक्वल टू हो जाएगा फाइव, और x plus two equal to जब जीरो हो रहा होगा तो उस समय x equal to minus two, यानी कि जब यक्स की वैल्यू फाइव होगी या यक्स की वैल्यू माइनस टू होगी तो क्या होगा, ये जो है इसका वैल्यू जो है मतलब ये जो, जो इक्वेशन दिया है, जो द्विघात समीकरण है, जो quadratic equation है, उसका मान जीरो हो रहा होगा। इसी को मूल बोलते हैं, उसी को आंसर बोलते हैं, उसी को यक्स का मान बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसकी ये कहानी थी, ठीक है। अब जो है, अब ये लगाते हैं हम लोग ये वाला क्वेश्चन। आप डायरेक्ट अगर यहाँ पे कुछ लिखा रहता तो इसका आप लोग कर देते हैं इसमें गुणा, तो छह दूना बारह, माइनस का बारह, चार तीन बारह, खत्म हो गया। तो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर और ये माइनस चार एक्स लिखा है तो हम उसको माइनस चार एक्स लिख दे रहे हैं, क्योंकि माइनस वाला रहेगा तो उसको बड़ा लिखते हैं, और चार तीन बारह, ठीक। अब एक बार चेक कर लेंगे, जब डायरेक्ट लिखते हैं तो और चेक करते हैं हम लोग। चार में से तीन घटाएंगे तो एक, ठीक है। ये यहाँ पे कुछ नहीं लिखा ना, माइनस एक लिखा है वहां पे, एक है वहां पे, ठीक है, एक यक्स है वो। तो माइनस चार यक्स प्लस तीन यक्स, तो चार में से तीन घटाएंगे तो एक, ठीक है, चार तीन बारह, चार तीन बारह, छह दूना बारह हो रहा था, चार तीन बारह हो जाएगा। और ये माइनस छह है बराबर जीरो, एक एक माइनस में एक प्लस में रहना चाहिए, तभी तो गुणा करेंगे तो माइनस में आएगा आंसर।
ठीक है। अब जो है फिर क्या करते हैं आप, तो आप जानते हैं कि इतने का जो है हम लोग कॉमन लेते हैं, तो दो है, यहाँ पे चार है, ठीक। तो चार में चार को हम लोग लिख सकते हैं दो गुणे दो, मतलब दो दूना चार, यहाँ पे दो मतलब जो चार है उसमें भी दो है और यहाँ पर भी दो है, तो यहाँ पे दो और यक्स स्क्वायर और यक्स, यक्स स्क्वायर का मतलब यक्स के पावर दो, मतलब दो बार लिखा है यक्स इंटू यक्स, यक्स के पावर दो का मतलब ये होता है दो बार मल्टीप्लाई करना है उसका, यक्स का यक्स में ही, यक्स इंटू यक्स, तो यक्स इंटू यक्स और यहाँ पर यक्स, तो दोनों में यक्स है तो यक्स कॉमन, जो मिनिमम होता है उसी को कॉमन बोलते हैं, जो मिनिमम सेम होता है, मिनिमम, ठीक है, मिनिमम या मैक्सिमम कह लीजिए एच सी एफ। तो यहाँ पर कॉमन एकदम एकदम वही रहे सेम, ये इसमें एक्स स्क्वायर, इसमें थोड़ा ना एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर एक्स ले लेंगे तो ब्रैकेट में आ जाएगा यक्स माइनस टू से डिवाइड कर देंगे तो टू टू जब फोर, तो टू हो जाएगा यहाँ पे, और यक्स यहाँ पे पहले से विराजमान है। अब दूसरा स्टेप आपको क्या करना है, तुरंत इसको छाप देना, तुरंत एकदम कुछ सोचना ही नहीं है, छाप देना है तुरंत। यक्स के आगे देखना है कि यक्स के आगे प्लस तीन था तो प्लस तीन लिख दो बस, चुपचाप खत्म। तो यहाँ से आ, ये जो डब्बे वाले हैं उन डब्बों वालों को एक डब्बे में और जो बच गया उसको दूसरे डब्बे में लिख देना है हम लोगों को, इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से x minus two equal to zero, तो x equal to minus two को उधर ले जाएंगे तो प्लस टू हो जाएगा। यहाँ से two x plus three equal to zero लिखेंगे तो two x equal to plus तीन को उधर ले जाएंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है, माइनस तीन, और यहाँ पर x equal to minus three upon two हो जाएगा। चलिए तो ये हो गया सवाल। अब वो सवाल हम लोगों को लगाना है, ठीक है। अभी हम आपको वो क्वेश्चन दे देते तो आप तुरंत करना है, आप आसान आसान सवाल बताते हैं, रूट वाला हमको दे रहे हैं सर, ठीक है। तो हम ये भी दोनों बता देंगे, ठीक है, ये दोनों भी बता देंगे, ये भी बता देंगे, मतलब इसको उतना नहीं बताएंगे, थोड़ा सा इसको, इसको पूरा हम बता दे रहे हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम सीधा करके दे दे रहे हैं आपको, और इसको बता देंगे कि कैसे कैसे करना है, आप कर लेंगे, आंसर आप बताएंगे हमको, ठीक है। चलिए तो इसको मिटा दिया जाए, इधर वाली चीजें हम मिटा रहे हैं इसको, ठीक है। चलिए तो वो root two x square plus seven x plus five root two, उसको लगाना है हम लोगों को, तो कुछ करना नहीं है यार, वही है सब question. Root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. तो यहां पर ये जो रूट टू है इसका मल्टीप्लाई करिए, वैसे वास्तव में इस पूरे का करते हैं लेकिन आप बस इतने समझ जाएंगे सब, ठीक है। तो five root two, root two का फाइव रूट टू में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, root two into five root two, root two का रूट टू में दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, दो बार मल्टीप्लाई में आपको बताया है कि इसका मतलब यही होता है कि रूट टू का वो क्या है, स्क्वायर है। सवाल सबसे आसान है ये। इंटू फाइव, अगर कोई भी चीज रूट में है उसका स्क्वायर आप कर रहे हैं तो ये जो रूट वाली टोपी है इस स्क्वायर से उड़ा दीजिए, तो पांच दूना ये हो जाएगा दस। तो इसका मतलब ये है कि ये है दस, ठीक, ये जो दस लिखा हुआ है इसको हम यहाँ पर ऊपर जो लिखा है उसको वैसे भी लिख सकते हैं पांच दूना दस, तो पांच में दो जोड़ेंगे तो सात भी हो रहा है, यहाँ पर खत्म हो गया सवाल। तो रूट टू इसको लिखना वैसे ही है रूट टू एक्स स्क्वायर, लेकिन अब इसको दो भागों में तोड़ना रहता है तो एक पांच एक्स हो गया, एक दो एक्स, ठीक है, पांच दूना दस, पांच दो सात, प्लस फाइव रूट में टू इक्वल टू जीरो। तो अब यहाँ पे जो है कॉमन क्या है इन दोनों में, इन दोनों चीजों में कॉमन क्या है, यक्स कॉमन है, तो यक्स कॉमन ले लेंगे। पांच और रूट टू में कोई लेना देना ही नहीं है, यक्स कॉमन है तो यक्स कॉमन ले लेंगे। ब्रैकेट में ये रूट टू यक्स स्क्वायर में से यक्स प्लस यहाँ पे फाइव यक्स है तो यहाँ पर यक्स यहाँ पे पहले से लिख दिए, यक्स हो गया खत्म, तो पांच, ठीक। दूसरे ब्रैकेट में आप जानते हैं कि आपको यही लिखना है, छाप देना है एकदम बिल्कुल भी, root two x plus five को छाप देना है, बराबर जीरो लिख लीजिए। अब जो बच गया है यहाँ पर यक्स तो ठीक है, टू नहीं लिखा है, लेकिन आप जान चुके हैं अब कि रूट टू का रूट टू में गुणा करने पे टू होता है, तो टू में से अगर आप रूट टू कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट में आप रूट टू लिख दीजिए, क्योंकि रूट टू का रूट टू में गुणा करेंगे तो दो ही आता है। तो आप क्या करेंगे, कुछ करना नहीं है, रूट टू लिख दीजिए यहाँ पे, यक्स पहले से लिखा हुआ है यहाँ पे, प्लस यहाँ पे लिख लीजिए अपना, ठीक है। अब जो एक डब्बे में जो दोनों लिखा हुआ उस डब्बे को एक डब्बे में लिख लेंगे, ठीक है, इसमें मल्टीप्लाई है, कॉमन लेना है मुख्य रूप से, कॉमन ही कहते हैं उसे। तो यक्स प्लस फाइव इसको लिख लीजिए, ब्रैकेट में यक्स प्लस रूट टू जो बच गया उसको इसमें छाप देते हैं। यहां से जब आप लगाएंगे तो यक्स इक्वल टू ये प्लस पांच को बराबर के उधर ले जाएंगे तो माइनस पांच, ये गुणा में है तो बटा में आ जाएगा। यहां से जब आप निकालेंगे तो x equal to plus root two है, उधर ले जाएंगे तो माइनस रूट टू हो जाएगा, बस खत्म। ऐसे लिखेंगे नहीं आप एग्जाम में, एग्जाम में लिखना होगा तो आप ऐसा नहीं लिखेंगे, उसमें आप प्रॉपर लिखेंगे कि if, if root two x plus five equal to zero then x equal to x, sorry root two x equal to minus five, x equal to root two को फिर उधर ले जाएंगे, ठीक है। एक एक स्टेप करेंगे, उसमें जितना हो सके उतना लिखिए, ठीक है। अगर नंबर उतने नंबर का है उस हिसाब से लिखना रहता है, ठीक है। स्टेप उतने रहने चाहिए जितने नंबर हैं, ठीक है, उस हिसाब से नंबर को, मतलब उस हिसाब से आपने स्टेप बनाइए, ठीक है। कोई कोई क्वेश्चन ऐसा होता है कि वो चार लाइन में लग जाता है, है नंबर क्वेश्चन है छह नंबर का, छह मार्क का क्वेश्चन है, तो आपको उसको बढ़ाना पड़ता है, ठीक है ना। तो उसको आप सीखिए, ठीक है, सीखिए बढ़ाना, ठीक है। आप सोचेंगे दो ही लाइन में करेंगे तो कर दीजिए, नंबर नहीं देगा वो एग्जामिनर, ठीक है। तो आप जो है थोड़ा संभल के करेंगे। तो ये आप देख लीजिए, ठीक है, इसको हम मिटा रहे हैं, इसको दोबारा देख सकते हैं वीडियो को, मतलब इस क्वेश्चन को।
ठीक है, अब जो है वो दूसरा क्वेश्चन जो है उसको जल्दी जल्दी उठा दिया जाए यहाँ पे। तो two x square minus x और प्लस वन अपान एट, ये इक्वल टू जीरो। तो आप, आ, नीचे एट लिखा है तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन आप एक काम करिए इसको सीधा कर लीजिए। सीधा करने का मतलब ये है कि नीचे आठ है ना तो सब में आठ से गुणा कर दीजिए, दोनों पक्षों में आठ, both side we multiply by eight, ठीक है। तो दोनों साइड जो है आप एट का मल्टीप्लाई कर करिए, मल्टीप्लाई एट टू जा, एट टू जा सिक्सटीन, यक्स स्क्वायर आठ दूना सोलह माइनस आठ यक्स, इसमें जब गुणा करेंगे तो ये खत्म हो जाएगा, इसी के लिए तो ये हम आठ से गुणा, तो यहाँ पे बराबर जीरो, बस सोलह इक्यावन चार चौके खत्म, ठीक है। देखिए आप अप्लाई करिए, अगर नहीं आता है तो वो लिखिए बार बार, ये माइनस में लिखा है, ठीक सर माइनस में लिखा है, ये किस में लिखा है, प्लस में लिखा है सर, लेकिन ये इसका सोलह का एक में गुणा करेंगे तो सोलह यहाँ पे है, ठीक, ये किस में है सर, प्लस में, तो ये मतलब जो है प्लस में है, ये दूसरा वाला किस में लेना पड़ेगा, माइनस में लेना पड़ेगा, ऐसे में केस में छोटा करना पड़ता है, तो आठ से छोटा करेंगे चार चौके सोलह, चार चार दोनों छोटे हैं आठ से, तो सोलह यक्स स्क्वायर माइनस चार यक्स माइनस चार यक्स प्लस एक बराबर जीरो। तो इसमें कॉमन लेंगे हम लोग तो चार कॉमन हो जाएगा, ब्रैकेट में जो है चार से भाग दीजिए, चार दूना आठ, अच्छा सॉरी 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 एक मिनट, इसमें सोलह का मतलब चार इंटू चार, ये वैसे पूर्ण वर्ग है, आप वैसे ही कह देंगे कि सर आप एक काम करिए four x plus one minus one का होल स्क्वायर है, ये जानते हैं ना, तेज है। यहां पर लगाइए, हम लोगों को वैसे मुख्य रूप से इसी विधि से करना है तो इसी विधि से करेंगे हम लोग। तो इसमें कॉमन लेना है तो सोलह एक्स स्क्वायर जो लिखा है उसमें चार भी है, चार इंटू चार, तो चार यक्स ब्रैकेट में चार से भाग दीजिए, चार चौके सोलह, और यक्स स्क्वायर में से यक्स स्क्वायर का मतलब समझ लीजिए कि दो यक्स है, यक्स इंटू यक्स, तो एक यक्स तो लिख दिए, एक यक्स बच गया, यहाँ पे लिख देंगे माइनस, इसमें कुछ बचा ही नहीं, तो यहाँ पे एक लिखिए ताकि गुणा करने में चार एक्स, एक कम चार एक्स होता है, चार एक्स वन, फोर एक्स वन जाए फोर एक्स, जीरो नहीं लिख देना गलती से, गलती से नहीं, गड़बड़ हो जाएगा फिर, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पर फिर यहाँ पर क्या ले लेंगे हम लोग, आ, कुछ नहीं लेना है यहाँ पे, यही डायरेक्ट छापते हैं हम लोग, x minus one equal to four x minus one equal to zero, तो फोर एक्स के आगे माइनस लिखा है तो माइनस लगा देते हैं हम लोग, फोर एक्स माइनस वन एक ब्रैकेट में और फोर एक्स और ये माइनस ये वन एक ब्रैकेट में। आप कहेंगे कि ठीक है सर दोनों तो सेम ही है, इसका मतलब ये फोर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर आप सही कह रहे थे, वो तो हम जानते ही थे। तो four x minus one equal to zero, तो फोर एक्स इक्वल टू वन, तो यक्स इक्वल टू हो जाएगा वन अपान फोर, ठीक है। तो ये रहा, ठीक है, आपके पास ये रहा सवाल।
ठीक है, तो ये जो पांचवा क्वेश्चन है आप खुद लगाएंगे क्योंकि वो सवाल सेम टू सेम इस चौथे वाले क्वेश्चन की तरह है, ठीक है, तो आप लगा लेंगे उसको, ठीक है। तो आप हम क्वेश्चन चेंज करते हैं यहाँ पर, इस सवाल को लगा के आप कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, ठीक है, कुछ वर्ड प्रॉब्लम, अ, क्वेश्चन है, ठीक है, तो इनको लगाया जाए। ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और गुणनफल 182 हो। वर्ड प्रॉब्लम में, अ, दो तरह के टाइप के होंगे, ठीक है, ये तो इसमें डाल दिया गया है, अ, अ, फैक्टराइजेशन वाले पार्ट में, गुणनखंड वाले पार्ट में कि इसको कीजिए, ठीक। तो वर्ड प्रॉब्लम 1 2 3 जो भी होगा होगा, हम सब आपको एकदम, अ, सीक्वेंस में बता देंगे, ठीक है। हेडिंग डाल दिया जाएगा आपको कि ये, ये यहाँ पे डायरेक्ट देख सकते हैं जाके वहीं पे, ठीक है। तो देखिए ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और गुणनफल 182 हो, ठीक है। सीबीएसई बोर्ड वाले में भी यही किताब होगी, तो आप उसको इंग्लिश वाले में थोड़ा सा अगर आपको, अ, थोड़ा सा असहज महसूस हो रहा है इसको देखने में, मतलब, अ, पढ़ने में दिक्कत हो रहा है कि ये क्या है वो क्या है, तो हम आपको वैसे तो बताएंगे ही सब, लेकिन आप किताब रख सकते हैं अपने पास में, हम दोनों लिखने में थोड़ा समय लग जाता है, ठीक है। तो चलिए देखिए, ऐसी दो संख्याएं, संख्याएं का मतलब नंबर्स, ठीक है, ऐसी दो संख्याएं मतलब, अ, ऐसे दो नंबर्स ज्ञात कीजिए जिनका योग, योग का मतलब, अ, सम होता है, सम का मतलब sorry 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 sum S U M, ठीक है, सम का मतलब ये है कि जोड़ना, ठीक है, प्लस करना, दो संख्याओं को प्लस करने पे मतलब ये है 27 हो, और मतलब दो संख्याओं का जो प्लस हो, एडिशन हो, सम हो, वो 27 हो, और गुणनफल जो है, गुणनफल मतलब प्रोडक्ट, गुणनफल गुणा, ठीक है, तो प्रोडक्ट क्या हो, तो प्रोडक्ट हो 182। तो पूछ रहा है कि बताइए कि वो दोनों संख्याएं क्या होंगी, तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं वैसे दो संख्याओं का योग। तो चलिए आप मान लीजिए कि, आ, पहला क्वेश्चन लगाते हैं, थर्ड वाला, ठीक है, 4.2 एनसीईआरटी का थर्ड क्वेश्चन। तीसरा है, तीसरा, तीसरा, ठीक है, तीसरा क्या है आप करिए, तीसरा ये है कि उनका योग, तो माना दोनों संख्याएं, माना पहली संख्या, ये सब नौटंकी नहीं करेंगे हम लोग, डायरेक्ट लिखते हैं x plus y equal to twenty seven. दो संख्याएं हम मान लिए, एक है उसमें यक्स, दूसरा है वाई, ठीक है, एक है यक्स दूसरा है वाई, और दोनों संख्याएं, दोनों को जोड़ने पे कितना हो रहा है, 27 हो रहा है, ठीक है। तो एक काम करते हैं हम लोग, अ, इस यक्स को उधर कर लेते हैं, मतलब दो जो, अ, ये पहली संख्या है, ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, इस यक्स को उधर कर देते हैं, तो y इक्वल टू जो हो जाएगा 27 माइनस यक्स, मतलब जो दूसरी संख्या है वो हो जाएगी 27 माइनस यक्स।
पहली संख्या यक्स है तो दूसरी संख्या सत्ताईस माइनस एक्स हो गई, ठीक है। तो गुणनफल बोल रहा है वो, यहाँ पे गुणनफल प्रोडक्ट लिखा है, प्रोडक्ट का मतलब यक्स, प्रोडक्ट का मतलब ऐसा ही कुछ होता था कभी। आ, ये हो जाएगा एक सौ बयासी। अब जो है y की जगह पे ये जो लिखा है उसको छाप दीजिए, इंटू सत्ताईस minus x equal to one eighty two, गुणा कर दीजिए बस। गुणा करेंगे या डायरेक्ट आप आ, कर भी सकते हैं इसको, ठीक है। चेक कर लेंगे किसका गुणा करने पे ये आ रहा है, आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। तो चलिए हम लोग पूरा करना है, हम लोगों को पूरा गुणनखंड विधि से करना है इसको, आ, आ, कम आ, क्या कहते हैं उसको, स्क्वायर बना के करना है, स्क्वायर बना के कर रहे हैं इसको, क्वाड्रेटिक बना के करना है इसको। तो करिए गुणा इसका, इसमें गुणा करेंगे तो सत्ताईस यक्स हो जाएगा, माइनस यक्स का यक्स में कर देंगे तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये एक सौ बयासी हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो एक सौ बयासी माइनस एक्स स्क्वायर है, सबको उधर लेकर चले जाइए, उधर लेकर जाइए, तो इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर तो प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, सत्ताईस एक्स है तो माइनस सत्ताईस एक्स उधर जाएगा, तो ये इधर ही है तो एक सौ बयासी है तो माइ प्लस एक सौ बयासी इधर ही है ना, ये एक सौ बयासी। अब जो है आपको क्या करना है, आपको वही फैक्टराइजेशन करना है। फैक्टराइजेशन दो भागों में तोड़ना रहता है, तो आप देखेंगे तो किससे टूटेगा, तो आप डायरेक्ट यहीं पे कर सकते थे, चौदह का तेरह में गुणा कर सकते थे, चौदह का तेरह में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा बताइए, और चौदह तेरह जोड़ेंगे तो सत्ताईस भी हो जाएगा, और तेरह चौके बावन और तेरह कम तेरह, तेरह पाँच अट्ठारह हो गया, खत्म। तो यक्स स्क्वायर माइनस चौदह यक्स और माइनस तेरह यक्स, देखिए दोनों माइनस में माइनस माइनस का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाता है, प्लस एक सौ बयासी इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पे इन दोनों में कॉमन लेंगे तो यक्स कॉमन हो जाएगा, ब्रैकेट में इसमें यक्स बच जाएगा, माइनस चौदह बच जाएगा, ठीक है। इस ब्रैकेट में हम लोग क्या लिख लेंगे, कुछ नहीं लिखना, यही छाप देना है, यक्स माइनस चौदह ही, लेकिन इसमें यक्स के आगे माइनस तेरह लिखा हुआ है तो यहाँ माइनस तेरह लिख देंगे हम लोग, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर यक्स माइनस चौदह ये हो गया और यक्स माइनस तेरह जो है एक ब्रैकेट में हो गया, बाकी एक जो दोनों जो ब्रैकेट में उसको एक डब्बे में लिख लेते हैं, तो दूसरा उसको एक डब्बे मतलब ब्रैकेट में लिख लेते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा यक्स बराबर चौदह और यहाँ पर आ जाएगा यक्स बराबर तेरह, तो इन दोनों को जोड़ने पर सत्ताईस भी होता है, मल्टीप्लाई करने पे ये होता है। चलिए चौथा क्वेश्चन एनसीईआरटी का फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, फोर पॉइंट टू का। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए। दो क्रमागत, दो क्रमागत, क्रमागत का मतलब कंजिक्यूटिव, मतलब लगातार वाला। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। ठीक है, तो माना पहला, माना पहला, आप पूरा लिखेंगे बात, हम थोड़ा लिखेंगे बात। माना पहला पूछ रहा, बोल रहा कि क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, मान लीजिए पहले तो एक यक्स, दूसरा ठीक है, धनात्मक है, धनात्मक का मतलब होता है पॉजिटिव, पूर्णांक का मतलब इंटीजर, ठीक है। इंटीजर का मतलब क्या होता है? इंटीजर का मतलब ये होता है कि नंबर रहना चाहिए पूरा, माइनस पांच ठीक है, माइनस ठीक, लेकिन वो इंटीजर, लेकिन वो भी बोल दे रहा है डायरेक्ट कि धनात्मक है, वो धनात्मक है। धनात्मक का मतलब कि वो प्लस में ही रहेगा, ठीक है। दूसरा वाला मानना है तो ये एक, एक मान लीजिए एक धना, पहला धना, एक धनात्मक पूर्णांक आप मान लिए तीन, तो अगला कौन होगा? तो अगला चार होगा ना। अरे इसका अगला, इसके बाद चौथा भी पूर्णांक ही है और इसका क्रमागत है, ठीक है। तो ये तीन है तो चार है, तो यक्स है तो इसमें एक आगे कर दीजिए, यक्स प्लस वन हो गया। आगे बोल रहा है कि जिनके वर्गों का योग, तो इनके वर्गों का योग according to question, according to question लिख लीजिए, प्रश्न अनुसार लिख लीजिए, यक्स का square plus x plus one का होल स्क्वायर इक्वल टू लिख दिया तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ लिख लेंगे, ठीक है। तीन सौ पैंसठ कब होगा? ठीक है, तीन सौ पैंसठ कब हो रहा होगा, मतलब किसका स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो किसका करेंगे आप, चलिए सोचना क्या है, लगा लेते हैं हम लोग, ठीक ना। तो यहाँ पर कि, ये किसका स्क्वायर है बताइए, किसका स्क्वायर है, मतलब किसका स्क्वायर नहीं है, ये एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर लिख लेंगे प्लस एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है, तो यक्स का होल स्क्वायर करना कितना आसान है। देखिए ये पहला जो लिखा है उसका स्क्वायर कर देंगे, एक का स्क्वायर जब कर देंगे इसका स्क्वायर कर देना है, फिर यहाँ पे टू ये और ये लिख देते हैं तो टू यक्स हो जाता है, ठीक है। पहले का स्क्वायर कर दिए, दूसरे का स्क्वायर, फिर इसका गुणा कर दीजिए तीन सौ पैंसठ, यक्स स्क्वायर और यक्स स्क्वायर हो जाएगा टू यक्स स्क्वायर, ठीक है। ये टू यक्स लिखा है तो इसको टू यक्स यहाँ पे लिख लीजिए, एक का स्क्वायर एक होता है तो एक लिख लीजिए, तीन सौ पैंसठ को इधर कहो तुम इधर आओ तो माइनस तीन सौ पैंसठ हो जाएगा बराबर जीरो, तो two x square plus two x, और यहाँ पे तीन सौ पैंसठ में से एक घटाएंगे, क्यों घटाएंगे कि ये माइनस में है और ये प्लस में है, ठीक है। ये जो है वो माइनस में है और ये जो है प्लस में है, तो ठीक है, तीन सौ पैंसठ में से एक घटाएंगे हम लोग तो कितना हो जाएगा, तीन सौ चौसठ हो जाएगा। माइनस क्यों लिखे, क्योंकि बड़ा वाला था माइनस में, ठीक है। ये जो सब है सब दो से डिविजिबल है, दो से कटने वाले हैं, डिवाइड हो जाएंगे, तो काट दीजिए दोनों को, सबको इधर काट दीजिए, इधर दोनों पक्षों में डिवाइड करते हैं। अगर इधर नहीं रहता ना तो इधर दो नीचे, मतलब दो यहाँ पे कॉमन लेना पड़ता हम लोगों को, दो से गुणा भाग करना पड़ता है, दोनों पक्ष है यहाँ पे, तो उधर भी दो से डिवाइड कर दिए, बैलेंस हो जाता है इस तरह। करिए डिवाइड, तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे भाग देंगे तो यक्स माइनस, इसको भाग दे देंगे तो दो एक कम दो, एक दो आठ सोलह और दो दूना चार इक्वल टू जीरो, ठीक है। आ, ऐसा ही है क्या, ये भी यही है क्या, यही है क्या, देखिए तो यही है ना एक सौ बयासी। इसमें फर्क इतना है कि ये थोड़ा सा अलग है, अलग ये है कि ये प्लस में है, इसको एक को हम लोग प्लस में लेंगे तो दूसरा हमको माइनस में लेना पड़ेगा क्योंकि हमको एक सौ बयासी में चाहिए आंसर, यही है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि एक सौ बयासी लाना है, ठीक है, ठीक है, मतलब उसका अंतर भी एक का होना चाहिए, एक पांच है तो दूसरा छह होगा, सात है तो आठ होगा, दस है तो ठीक है। तो हम एक डायरेक्ट यहां पर, यहां पर भी ऐसा ही कुछ था, चौदह तेरह था, यही है ना, एकदम यही है ही, चौदह था और तेरह था, ठीक। तो चौदह का तेरह में गुणा करने पे एक सौ बयासी हो जा रहा था, ठीक है। और यहाँ पर एक प्लस में लिख लेंगे हम लोग, माइनस में लिख लेंगे, तो यक्स स्क्वायर, और यहाँ पर ये माइनस में चौदह था तो इसको प्लस में लिखेंगे क्योंकि ये बड़ा वाला है, और एक माइनस तेरह यक्स लिख देंगे, डायरेक्ट हो गया खत्म सवाल, बराबर जीरो। तो यहाँ पर यक्स प्लस चौदह एक ब्रैकेट में आएगा और यक्स माइनस तेरह एक ब्रैकेट में आया। आप ये बात मान लीजिए, यक्स इक्वल टू ये हो जाएगा प्लस चौदह है तो माइनस चौदह हो जाएगा ये, और यहाँ पर ये यह सॉरी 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 यक्स, हाँ सही है, यक्स इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा तेरह। ये वाला हम लोगों को निग्लेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि ये माइनस में नहीं हो सकता, क्योंकि वो बोल रहा है कि पॉजिटिव है, तो यहाँ पे ये तेरह हो जाएगा, ठीक है। तो यक्स इक्वल टू तेरह, तेरह हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये तेरह हो गया आपका, और ये तेरह प्लस एक हो गया, तेरह प्लस एक यानी कि चौदह हो गया, तेरह प्लस एक बराबर चौदह। इसको आप यहाँ पे नहीं लिखते हैं, लास्ट में आंसर लिख के लिखते हैं, ठीक है। चेंज, कलर चेंज करके यहाँ पे लिखते हैं कि पहला नंबर यक्स इक्वल टू तेरह, दूसरा नंबर यक्स प्लस वन, तेरह प्लस वन चौदह, नीचे लिख देते हैं, ठीक। चलिए तो ये आप देख लीजिए, इसको हम हटाते हैं, इसको मिटा देते हैं, ठीक है, इसको खत्म कर दिया जाए। चलिए तो ये हुआ समाप्त। ऐसे समकोण त्रिभुज की ऊंचाई एक, सॉरी ऐसे पढ़ रहा है, एक समकोण त्रिभुज, त्रिभुज की ऊंचाई, समकोण त्रिभुज का मतलब राइट एंगल, ठीक है, राइट एंगल की ऊंचाई मतलब H E I G H T height, इसके आधार से सात कम है। चलिए ट्रायंगल बना लेते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल आप जानते ही हैं, राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, एक एंगल जो है राइट होगा, सीधा होगा। राइट एंगल का मतलब ये 90 डिग्री, एक एंगल जो है वो 90 डिग्री होगा, तो उसी को हम लोग राइट एंगल बोलते हैं। अब ट्रायंगल बना दो, राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई, ऊंचाई यही है, यही ऊंचाई है, आधार से सात कम है। आधार के बारे में कुछ बोल रहा है, ये जो है इससे सात कम है। चलिए तो इसको यक्स मान लेते हैं, तो ये यक्स माइनस सात हो गया। यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का, कर्ण जो है क्या होता है, कर्ण मतलब हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपोटेनस, ठीक है। तो हाइपोटेनस जो है तेरह है, मतलब ये जो है वो तेरह है। तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। तो आप जानते हैं ना, यहां पर इसको अगर हम बारह ले लें तो बारह यहां पे लिखेंगे, बारह में सात घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दो पांच, तो बारह पांच, बारह पांच तेरह, पांच बारह तेरह, डायरेक्ट आंसर हो गया। ये आपका ये बारह हो जाएगा, ये पांच हो जाएगा, खत्म, यही आंसर लगा सकते हैं। अब पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे। क्या होता है, तो हाइपोटेनस का square equal to perpendicular square plus base का स्क्वायर। तो हाइपोटेनस यानी कि कर्ण, कर्ण का स्क्वायर सब लिख देते हैं हम, सबको सबके लिए है ना, कर्ण का स्क्वायर और लंब का स्क्वायर। और इतना तो समय है नहीं हमारे पास कि अलग अलग आपके लिए बना बनाएंगे, बनाएंगे, घबराइए नहीं। लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है, ठीक है। तो लंब ये रहा x minus perpendicular x minus seven का स्क्वायर प्लस यक्स, यक्स का स्क्वायर, इधर हाइपोटेनस तेरह, तेरह का स्क्वायर, ठीक है। तो जो तेरह का स्क्वायर है इसको हम लोग लिख सकते हैं बारह का स्क्वायर, सॉरी आराम से पांच का स्क्वायर और प्लस बारह का स्क्वायर लिख सकते हैं। कंपेयरिंग कर देंगे अभी हम, एकदम कंपेयरिंग करके ला देंगे आंसर अभी विदाउट सॉल्विंग दिस। चलिए बस कंपेयरिंग कर देंगे हम लोग। तो ठीक है, पांच लिखा है जो उसको हम लोग लिख सकते हैं बारह माइनस सात लिख सकते हैं, और ये जो बारह लिखा है उसको हम बारह ही लिखेंगे। तो यक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर, यहाँ पे यक्स स्क्वायर। तो आप देख रहे हैं कंपेयरिंग से बारह में से सात घटाएंगे तो पांच, तो यहाँ पे जैसे यक्स है वहां पे बारह है, यहाँ पे जैसे सात है वहां पे सात है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे बारह है, यहाँ पे बारह नहीं है तो वही बारह हो जाएगा। तो यक्स इक्वल टू ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व में से सेवन घटा देंगे तो फाइव हो जाएगा।